Je lui ai dit,
तो बच्चे कुछ मांगे और सुनील भैया पूरा ना करें, ऐसा कभी हो सकता है क्या?
plus personne. Ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps. Et si tu je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, personne. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne.
Hey guys, welcome to India's largest and the most impactful live trading platform that is Physics Wallah. तो मेरे प्यारे बच्चों, दिल के सच्चों, आई होप आप लोग बहुत ही ज्यादा स्वस्थ, मस्त और बेहतरीन से होंगे। तो दोस्तों आज बारी है इस पर्टिकुलर चैप्टर जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है हमारा acid bases and salts, इसको एक बारी में खत्म करने की। अब अगर आपको इसका बहुत फास्ट रिवीजन चाहिए in the form of mind map तो वो मैंने pw फाउंडेशन पे करवा रखा है, लेकिन अगर आपको चाहिए कि थोड़ा सा रिवीजन के साथ थोड़ा इन डेप्थ नॉलेज हो तो आपके लिए ये वीडियो एकदम बेस्ट है, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सुनील भाई क्या क्या पढ़ाओगे? सबसे पहले general characteristics of acids and bases, chemical properties of acids and bases, acidity and alkalinity in terms of pH, importance of pH in everyday life, then explore everything on salts, ठीक है। चलिए और क्या मिलेगा सुनील भैया? एनसीईआरटी एक्टिविटीज कवर्ड है, एक्सपेरिमेंट्स होंगे, एनसीईआरटी का छिपा हुआ ज्ञान भी कवर्ड है, तो फिर मजा आएगा ना वीडियो, आएगा आएगा आएगा। चालू करो ना, चालू करते हैं। General characteristics of acids and bases. सबसे पहले शब्द उठाते हैं एसिड। तो ये एक लैटिन वर्ड, एक लैटिन वर्ड एसिडस से आया है, दैट इज अकिन, यानी similar to, similar to word acer. ये भी एक रूट वर्ड है। ये एक वर्ड एसिडस या हम कह सकते हैं एसर से आया है, which means सार, ठीक है ना, which means सार यानी खट्टा। बट क्या खट्टे होते हैं सारे के सारे या नहीं, वो अभी हम आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है ना। तो ये ग्रीक, ये एक लैटिन वर्ड एसिडस या that is akin to acer से आया है, जिसका मतलब है सार, ठीक है। एंड ग्रीक लोग सबसे पहले लोग थे जिन्होंने आपके सॉर टेस्टिंग सब्सटेंसेस को आइडेंटिफाई किया था, यानी खट्टे जिनका टेस्ट था उनको आइडेंटिफाई किया था। और ये जो नाम है एसिड, ये एक लैटिन वर्ड एसिडस से आया है, that is similar to acer, जिसका मतलब होता है खट्टा, ठीक है सुनील भैया।
अब देखिए, अगर मैं आपको बोलूं कि नींबू, बेकिंग सोडा और ऑरेंज, क्या आपने कभी इनको टेस्ट किया है? हैं? सोच के देखो, अगर आपने कभी इनको टेस्ट किया है तो इनका टेस्ट कैसा होता है। लेमन यानी नींबू, बेकिंग सोडा और ऑरेंज, ठीक है, अगर आपने इन तीनों चीजों को, अगर आपने इन तीनों चीजों को टेस्ट किया है, ठीक है ना, टेस्ट किया है, तो इनका टेस्ट कैसा होता है, ठीक है, तो इनका टेस्ट कैसा होता है, देखिए मैं आपको बताता हूं। अगर हम बात करें लेमन की, तो लेमन हमारा होता है सार, सार का हिंदी मतलब होता है खट्टा, राइट। बेकिंग सोडा की बात करें तो ये होता है बिटर, यानी ये होता है आपका कड़वा, ठीक। बात करें ऑरेंज की तो ये होता है आपका खट्टा। क्या बात है सुनील भैया, ठीक है, ये तो इनके टेस्ट की बात हुई, लेकिन टेस्ट की बात क्यों करी अभी मैं आपको बताऊंगा, है ना, ध्यान से सुनना। ये है बेसिकली सॉर यानी खट्टा, ये है बेसिकली बिटर यानी कड़वा, एंड ये है बेसिकली सॉर यानी खट्टा। इसी तरीके से आपने चीजों को अभी तक पढ़ा है कि भाई इसमें एसिड है इसलिए खट्टा है, ये बेसिक है इसलिए ये बिटर है, और इसमें भी एसिड है यानी अम्ल है इसलिए खट्टा है। पर ये क्या कंसेप्ट हमेशा सही है? नहीं है। चलिए देखते हैं पहले कि सही है कि नहीं है और क्यों नहीं है। सवाल का जवाब देने के लिए आपको स्क्रीन को पॉज करना है पहले। All acids taste sour while bases taste bitter, यानी सारे acids खट्टे हैं और सारे बेसिस बिटर हैं। क्या यह सत्य है? क्या यह सत्य है? करेक्ट आंसर इसका है फॉल्स, ये असत्य है। क्यों असत्य है मैं आपको बताता हूं। इसके लिए आपको एक और सवाल पे चलना पड़ेगा। Coffee is basic in nature, coffee का जो नेचर है वो बेसिक है। कॉफी का टेस्ट कैसा होता है? कड़वा होता है, है ना। तो आप लोग बोलोगे कि सुनील भैया कॉफी का टेस्ट कड़वा होता है और हमने क्लास सेवंथ में पढ़ा है कि जो खट्टे होते हैं वो एसिड होते हैं, जो बिटर होते हैं वो बेसिस होते हैं। class 10th में भी हमने यही पढ़ा है, तो हम तो आंसर लगा देंगे क्या कि बेसिक होता है। फॉल्स। क्लास सेवेंथ की एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है ध्यान से पढ़ो। Coffee is brown and bitter in taste, is it an acid और a base? Don't give the answer without any test, you are in the dark with its taste. यानी अगर आप टेस्ट के बेसिस पे चीजों को डिफाइन कर रहे हो अब तक, तो आप गलत गेम खेल रहे हो, आपके दिमाग में मिसकंसेप्शन है। क्लास सेवेंथ की एनसीईआरटी का है ये, क्लास सेवेंथ की एनसीईआरटी के अंदर भी ये लाइन मेंशन्ड है, ठीक है। लेकिन हम आज तक यही रटते आ रहे हैं, acids हमेशा खट्टे हैं, बेसिस हमेशा बिटर है। गलत। देखो तो मेरे दोस्त, coffee taste bitter, so it's basic in nature, ये स्टेटमेंट आपका गलत है। No, coffee is acidic in nature and coffee के अंदर दो acids होते हैं, caffeic acid and quinic acid, ठीक है ना। अभी हम इसके पूरे प्रोसेस की बात नहीं कर रहे हैं, बट मैं आपको ये बता देता हूं कि इसके अंदर caffeic acid and quinic acid होते हैं, जिसकी वजह से कड़वा टेस्ट आता है और एसिडिक नेचर आता है। तो क्या मेरे दोस्त आप ये कहोगे कि सारे जो acids होते हैं वो खट्टे होते हैं? ऐसा नहीं है। आप कह सकते हो जनरली, जनरली का मतलब कि मोस्ट ऑफ द केसेस में, मोस्ट ऑफ द केसेस में acids टेस्ट सार, यानी मोस्ट ऑफ द केसेस में एसिड सार हो सकते हैं, खट्टे हो सकते हैं, हर केस में नहीं। जैसे कॉफी में कॉफी एसिडिक है लेकिन कैफिक एंड क्विनिक एसिड है एंड इसकी वजह से इट टेस्ट बिटर। मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है क्या आपको? मैं ये कहना चाह रहा हूं मेरे दोस्त कि acids का जो टेस्ट है वो बिटर भी हो सकता है, acids का टेस्ट खट्टा भी हो सकता है। तो हमेशा ये बात मत बोलो कि ऑल acids टेस्ट सार, यानी सारे एसिड खट्टे हैं, ये बात गलत है, ठीक है। जनरली अगर आप लिखते हैं तो ये आपके स्टेटमेंट को सही बनाता है, जनरली acids टेस्ट सार। अगर वहां ये लिखा होता ना, यानी मोस्ट ऑफ द केसेस में एसिड सार है एंड बेसिस बेटर है, तो स्टेटमेंट ट्रू हो जाता। अभी फॉल्स है, ठीक। हाँ, इंपॉर्टेंट आपके लिए, जैसे सम acids टेस्ट सॉर यानी खट्टे हैं, while some taste bitter, bitter as well as sweet. अब ये कहां पर पॉसिबल है? अमाइनो acids में पॉसिबल है कि भैया अमाइनो acids का टेस्ट सार भी हो सकता है, बिटर भी हो सकता है, स्वीट भी हो सकता है। तो आप एसिड को on the basis of taste define नहीं कर सकते कि भैया हमेशा जो खट्टा होगा वो एसिड है। नहीं, खट्टा भी हो सकता है, कड़वा भी हो सकता है और मीठा भी हो सकता है। तो ज्यादा बेटर है कि अगर आप यहां जनरली लिखने लग जाओ कि भैया मोस्ट ऑफ द केसेस में खट्टे हैं लेकिन कुछ केसेस में कड़वे और मीठे भी हैं, ठीक है। हाँ, चलिए बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं बेसिस की। Acids को हिंदी में कहते हैं अम्ल, बेसिस को हिंदी में कहते हैं क्षार। तो बेसिस क्या होते हैं? बिटर इन टेस्ट होते हैं, यानी कि सारे के सारे आपके कड़वे हैं। Bases are bitter in taste. दूसरा, क्या आपने कभी इन सब्सटेंसेस को टच किया है? Have you ever touch these substances? यानी ये इसके टेक्सचर की बात कर रहा है। टेक्सचर मतलब जब आप इसको छूते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है? बेसिक सब्सटेंसेस को जब आप छूते हैं तो कैसा महसूस होता है? जैसे मान लीजिए बेसिक सब्सटेंसेस का एग्जांपल देता हूं, कास्टिक सोडा।
है ना, जिसे हम NaOH कहते हैं, या मान लीजिए आपने कभी वॉशिंग सोडा को छुआ हो, इसे Na2CO3.10H2O कहते हैं। तो ये बेसिक सब्सटेंसेस हैं, है ना, ये बेसिक सब्सटेंसेस हैं। क्या कभी आपने इनको छुआ है, है ना? ये बेसिक सब्सटेंसेस है, बेसिक सब्सटेंसेस, बेसिक सब्सटेंसेस है। क्या कभी आपने इनको छुआ है? जब आप इनको छुएँगे, जब आप इनको छुएँगे तो आपको क्या समझ में आएगा कि इनका जो टेक्सचर है सोपी टेक्सचर है। सोपी टेक्सचर का मतलब जैसे अपन साबुन को छूते तो साबुन फिसलता है ना हाथों से, ऐसे ही बेसिक सब्सटेंस स्लिपरी होते हैं, that is they are slippery to touch. समझ रहे हो आप? यानी जब आप इनको छुओ तो आपको कैसा महसूस हो रहा है, यानी ये स्लिप कर रहे हैं, इनका टेक्सचर क्या है, स्लिपरी है। तो पहली इंपॉर्टेंट बात थी ये, और दूसरी इंपॉर्टेंट बात थी मेरे दोस्त ये। I hope ये दोनों बात आपको समझ में आ गई, that they are bitter in taste, यानी सारे के सारे कड़वे हैं टेस्ट में। दूसरा, टेक्सचर सोपी है, जब टच करेंगे तो फिसलते हैं। समझ में आ गया? हाँ जी भैया, चलो बहुत बढ़िया। अब इस सवाल का जवाब दो। To identify that a substance is an acid और अ बेस, टेस्टिंग, टेस्टिंग या फिर आप मान लीजिए टचिंग, या तो आप टेस्ट कर लीजिए या आप छूकर बता दीजिए कि अगर ये सोपी टेक्सचर है तो बेस होगा, या आप टेस्ट करके बताइए कड़वा है तो बेस है, खट्टा है तो एसिड। क्योंकि आपको तो अभी तक यही पता है ना कि एसिड्स खट्टे हैं, बेसिस बिटर है, लेकिन अब आपको आज पता चला कि उनके टेस्ट सार, स्वीट और बिटर हो सकते हैं, है ना। तो क्या लगता है ये सही तरीका है क्या? देखिए नहीं मेरे दोस्त, ऐसा कभी मत करना। इसके दो रीजन हैं। पहला, दिस कैन बी डिजास्ट्रस, यानी ये आपके लिए घातक हो सकता है। क्यों घातक हो सकता है? As some acids and bases are highly corrosive. Highly corrosive का मतलब है यानी ये आपकी स्किन पे एक बर्निंग सेंसेशन को प्रोड्यूस करते हैं एंड आपकी स्किन को डैमेज कर सकते हैं। ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए कि आपको acids को don't, don't touch slash taste them. क्यों? अगर आप बेसिकली उसको टच कर रहे हो या आप उसको टेस्ट करने के लिए जीभ बढ़ा रहे हो तो ऐसा हो सकता है कि आपकी जीभ जल जाए या आपकी चमड़ी यानी आपकी स्किन जल जाए, क्योंकि कुछ बेसिस और acids काफी ज्यादा कोरोसिव हैं। इसका मतलब है कि वो आपकी चमड़ी को जला सकते हैं और आपको काफी ज्यादा दर्द दे सकते हैं। दूसरा, आप बोलोगे कि मैं तो टेस्ट करके बताऊंगा, तो डोंट टेस्ट देम, क्योंकि टेस्ट एक रिलायबल ऑप्शन है ही नहीं। कैसे सुनील भैया? acids का टेस्ट कड़वा हो सकता है अमाइनो acids के केस में, कॉफी के केस में, सार हो सकता है, एज वेल एज स्वीट हो सकता है। स्वीट, सार, बिटर तीनों अमाइनो acids के केस में हो सकता है। So tasting is not a reliable option. भाई आपने टेस्ट किया कॉफी को, कड़वी कड़वी कड़वी, बेस बोल दिया, एसिडिक है। तो कभी भी टेस्ट करना या टच करना एक रिलायबल ऑप्शन नहीं है, इसके कारण ये है। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो फिर क्या करें सुनील भैया, हाथ पे हाथ धर के बैठ जाएं? कैसे आइडेंटिफाई करें कि ये अम्ल है ये क्षार है, कैसे बताएं? आइए देखते हैं कि आप ये चीज कैसे बताओगे। तो there are some chemical substances that show a sharp change in their colour और ओडर। इंपॉर्टेंट ये है, इन their colour और odour in the acidic और basic medium, and these substances are called indicators. देखिए अब आप यहां पर एक सब्सटेंस को यूज कर सकते हैं जिसे हम बोलते हैं एसिड बेस इंडिकेटर, जो अपने या तो रंग में परिवर्तन ले आएगा या अपनी ओडर में। ओडर का मतलब क्या होता है? अनप्लीजेंट स्मेल, ठीक है ना, ये होता है। तो या तो ये अपने ओडर में परिवर्तन ले आएगा या ये बेसिकली मेरे दोस्त अपने कलर में परिवर्तन ले आएगा, या तो कलर में या तो अपनी ओडर में परिवर्तन ले आएगा। और इस बेसिस पे आपको पता चलेगा कि सामने वाला सब्सटेंस या तो एसिड है या तो बेस है। ठीक है सुनील भाई, बताइए। तो सबसे पहले पढ़ते हैं indicators that show a change in colour. कौन कौन से इंडिकेटर है जो रंग में परिवर्तन लाते हैं? कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर मैंने लिखे हैं, ठीक है। ये वाले आपके क्या है? नेचुरल है, यानी ये आपको नेचर से प्राप्त होते हैं। और ये वाले जो है ये बेसिकली आपके सिंथेटिक है, जिन्हें आप लेबोरेटरी में बनाते हैं। सिंथेटिक या आप कह सकते हैं आर्टिफिशियल Indicators, जिन्हें मेरे दोस्त आप लेबोरेटरी के अंदर मैन्युफैक्चर करते हैं। ठीक है सुनील भैया, अब देखिए लिटमस सॉल्यूशन का कलर न्यूट्रल सॉल्यूशन में होता है पेल पर्पल, या इसे हम बोलते हैं मॉव कलर होता है। acids में होता है लाल और बेसिस में होता है ब्लू। यानी न्यूट्रल जब आप देखेंगे तो ये पेल पर्पल कलर की एक डाई होती है। आपने किसी एसिड में इंट्रोड्यूस करा दिया तो लाल, या किसी बेस में इंट्रोड्यूस करा दिया तो नीला। ऐसे टर्मरिक यानी हल्दी, इसका जो पेस्ट है ये येलो रहेगा न्यूट्रल और एसिडिक में, और आपका ब्रिक रेड या रेड हो जाएगा किसके अंदर मेरे दोस्त, ये ब्रिक रेड या रेड हो जाएगा बेसिक सोल्यूशन में। ऐसे ही हाइड्रेंजिया फ्लावर्स होते हैं मेरे दोस्त, इसका रंग न्यूट्रल सॉइल, ये जिस मिट्टी में होते हैं ना उस मिट्टी का नेचर बता देते हैं। जैसे मान लो अगर इसके फ्लावर्स का रंग नीला है तो आपको ये पता है कि सॉइल जो है वो न्यूट्रल या एसिडिक है, लेकिन अगर फ्लावर्स पिंक कलर के हैं इसका मतलब जो सॉइल है वो बेसिक है।
ऐसे ही बात करते हैं दोस्त फिनोफ्थलीन की और मिथाइल ऑरेंज की। फिनोफ्थलीन कलरलेस रहता है न्यूट्रल और एसिडिक में, बेसिस में पिंक हो जाता है। सिमिलरली मिथाइल ऑरेंज का नाम है ऑरेंज आ रहा है तो न्यूट्रल में तो ऑरेंज रहता है, acids में बेसिकली रेड या आईसीएससी वाले जो लोग हैं वो बेसिकली इसको पिंक कलर बताते हैं वो, एंड बेसिस में कैसा हो जाएगा, येलो कलर हो जाएगा। ठीक है, ये कलर्स आपको याद रखने हैं। ठीक है, हाँ जी भैया। अब देखिए, इससे आपने पता लगा लिया कि कोई चीज एसिड है या बेस है। इसी प्रकार से आप ओडर में परिवर्तन के बेसिस पे ये पता लगा सकते हैं कि भैया यहां पर कोई सब्सटेंस एसिड है या बेस। ठीक है, अब इस पर्टिकुलर कैटेगरी को सबसे पहले क्या बोलते हैं, ऑलफैक्टरी इंडिकेटर कहते हैं। क्या बोलते हैं, ऑलफैक्टरी इंडिकेटर कहते हैं। अब देखिए सबसे पहले तो ऑलफैक्टरी शब्द का मतलब क्या है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है ऑलफैक्टरी शब्द का मतलब क्या है। इस शब्द का मतलब है एबिलिटी टू स्मेल, यानी सूंघने की टेंडेंसी या क्षमता को हम ऑलफैक्टरी कहते हैं। और हमारी नोज में ऑलफैक्टरी नर्व है इन नोज, जो हमारे सेंस ऑफ स्मेल के लिए रिस्पॉन्सिबल है। आप कोई भी चीज सूंघ पाते हैं because of olfactory nerve. ठीक है, ये किसके लिए बेनिफिशियल है? परमात्मा की कृपा कुछ लोगों पर जब नहीं रहती है तो वह संसार को अपनी सुंदर आंखों से नहीं देख पाते। अब वो अगर देख नहीं पाते तो जो आपके रंग में परिवर्तन आ रहे हैं acids and bases के with the help of indicator नहीं देख पाएंगे। तो ये सूंघ के बताएंगे, इसके बेसिस पे बताएंगे। तो helpful for, helpful for visually impaired people, यानी जो लोग देख नहीं सकते हैं उनके लिए ये Indicators काफी ज्यादा helpful, helpful for visually impaired people, यानी जो देख नहीं सकते उनके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल साबित होते हैं। ठीक है, अब ऑलफैक्टरी इंडिकेटर में हमारे पास तीन Indicators हैं, onion odoured cloth strips, vanilla essence and clove oil. लौंग का तेल, वनीला एसेंस, प्याज के कटे हुए टुकड़ों को आपको क्या करना है, प्याज के, प्याज को काटना है और कुछ कपड़े के टुकड़ों को काटना है, इनको साथ में एक जिपलॉक पैकेट में बंद करके फ्रिज में रख देना है। अगले दिन जब आप सुबह निकालेंगे तो उन कपड़ों के अंदर जो छोटे-छोटे कपड़े थे उनमें प्याज की स्मेल होगी, ओनियन ओडर्ड क्लॉथ स्ट्रिप्स बन जाएंगी। अब ये तीनों ऑलफैक्टरी इंडिकेटर हैं। अब आपको डिटरमाइन करना है, मान लीजिए आपके सामने दो सोल्यूशन, एक एसिडिक एक बेसिक सोल्यूशन है, आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सा एसिड है कौन सा बेस है। आपके पास ओनियन ओडर्ड क्लॉथ स्ट्रिप्स है, आपने सूंघा, दो स्ट्रिप ली, सूंघा, प्याज की स्मेल आ रही है, प्याज की स्मेल आ रही है, ऐसे डिप किया, दोनों सोल्यूशन से निकाला। जब आपने सूंघा एक सोल्यूशन में तो वहां पर स्मेल वैसी की वैसी ही थी, smell remain same, smell remain same, smell remain same.
यानी एसिडिक सब्सटेंस में से जब निकाल के आपने देखा तो प्याज की स्मेल अभी भी आ रही है कपड़े में से, लेकिन जब आपने शार में से डाला उसको, यानी बेसिक सब्सटेंस होगा, आपने सूंघा, आपने कहा इसमें से प्याज की स्मेल उड़ी, इसका मतलब क्या है, ये बेसिक है। Smell vanishes, smell vanishes, smell vanishes. समझे आप? प्याज वाले जो कपड़े थे, यानी जो कपड़े जिनमें प्याज की स्मेल थी, दो कपड़े लिए, डुबाया डुबाया और निकाला, सूंघा प्याज की स्मेल आ रही है, मैंने कहा कि ये जो सोल्यूशन एसिडिक है, कपड़े को सूंघा, कपड़े में से प्याज की स्मेल उड़ गई, ये बेसिक सब्सटेंस है। Smell vanishes, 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 smell remains same, smell remains same, smell remains same. क्या बात है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब एनसीईआरटी के छिपे हुए ज्ञान में यहां पर एक ग्रुप एक्टिविटी दे रखी है, जिससे वो लोग अगर सवाल पूछ लें तो सुनील भैया के स्टूडेंट्स आंसर कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्या बोला है? Crush beetroot in a mortar, है ना, आपको बीटरूट को ऐसे क्रश करना है, चुकंदर होता है ना, उसको बेसिकली आपको क्रश करना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। Now add sufficient amount of water to obtain the extract. Extract भाई अपना वो जो कूटने वाला होता है ना, है ना, हमाम दस्ता कहते हैं, उसके अंदर मान लीजिए आपने चुकंदर को क्रश किया, बहुत सारा पानी डालिए, उसको बढ़िया से क्रश कीजिए, क्रश कीजिए, क्रश कीजिए, क्रश कीजिए। फिर आप क्या कीजिए, छन्नी लगाइए और उस जो पूरा आपने ये जो पूरा जूस बनाया इसको उस पर डाल दीजिए। छन्नी के अंदर सॉलिड पार्टिकल रह जाएंगे, नीचे आपके पास पूरा एक्सट्रैक्ट आ जाएगा, ठीक। हाँ, now filter the extract by the procedure you learned in earlier classes, मैंने आपको सिखा दिया। कलेक्ट the filtrate, filtrate का मतलब होता है छानने के बाद जो चीज हमें मिलती है उसे फिल्ट्रेट कहते हैं। To test the substances you have tested earlier. Arrange 4 test tubes in a test tube stand and label them as A B C D. चार टेस्ट ट्यूब्स हम ले लेते हैं, देखिए 1 2 3 4, ए बी सी डी, चार टेस्ट ट्यूब्स ले ली। पर टू एम एल ऑफ, इसके अंदर क्या डाला है, टू एम एल ईच, तो टू एम एल ईच, यहां पर भी दो एम एल, यहां पर भी दो एम एल और यहां पर भी दो M L. A B C D में दो दो मिलीलीटर क्या डालना है, सबसे पहले में डालना है, यहां पर हमने डाला लेमन जूस, क्या डाला, लेमन जूस। दूसरे वाले में क्या डाला, सोडा वाटर, है ना, सोडा वाटर। तारक मेहता में ये लोग पीने जाते हैं ना, क्या पीने जाते हैं, सोडा, वही। उसके बाद विनेगर, हिंदी में कहते हैं सिरका, सिरका गिरा रे बरेली के बाजार में, वही वाला सिरका। और बेकिंग सोडा, ठीक है ना, बेकिंग सोडा का सोल्यूशन है ये, बहुत बढ़िया। इन रिस्पेक्टिवली अब यहां पर अपन ने ये चार ले लिए हैं और हमारे पास बीटरूट का एक्सट्रैक्ट यानी जो फिल्ट्रेट है वो आ चुका है, बीटरूट का फिल्ट्रेट आ चुका है। नाउ अब हमें क्या करना है, 2 to 3 drops of the beetroot extract in each test tube and note the color change if any, write your observations in a table. 2 से 3 ड्रॉप इनमें डालनी है और कलर चेंज देखना है। अब देखिए इंपॉर्टेंट बात नोट कीजिएगा, जो बीटरूट है ये आपका क्या है? नेचुरल इंडिकेटर है। कैसा? नेचुरल इंडिकेटर है। और कौन सी कैटेगरी को बिलोंग करता है? नेचुरल इंडिकेटर, कलर चेंज करता है ये, ठीक। हाँ जी भैया, अब देखिए न्यूट्रल में क्या कलर होता है इसका और फिर उसके बाद एसिड में क्या कलर होता है इसका। तो न्यूट्रल और acids के अंदर ये लाल होता है। कैसा होता है? लाल होता है। अगर कोई न्यूट्रल सब्सटेंस है, ना तो एसिडिक है ना बेसिक है, तो लाल। एसिडिक सब्सटेंस में भी लाल, बेसिक सब्सटेंस में अगर माइल्ड बेस है यानी थोड़ा सा कम बेसिक सब्सटेंस है और स्ट्रॉन्गर बेस है तो कैसे कैसे रंग में परिवर्तन आते हैं, ठीक है। स्ट्रॉन्गर बेस के केस में येलो हो जाता है, माइल्डर बेस के केस में डार्कर हो जाता है, डार्कर रेड ऐसा हो जाता है। न्यूट्रल में लाल, acids में लाल, माइल्ड बेस में darker red and stronger base में येलो, ठीक है। हाँ जी भैया, लेमन जूस का नेचर क्या होगा भाई? देखो लेमन जूस में क्या है, लेमन जूस के अंदर दो एसिड है, मैं आगे और बताऊंगा। इसके अंदर एक तो सिट्रिक एसिड है और दूसरा एस्कॉर्बिक एसिड है। ये क्या होता है? विटामिन सी, ये है इसके अंदर। तो ये तो एसिडिक हो गया, एसिडिक हो गया, इसका मतलब यहां पर जो कलर आएगा वो बेसिकली क्या आएगा, यहां पर जो कलर आएगा वो आएगा लाल, रेड कलर आना चाहिए। सोडा वाटर क्या है? सोडा वाटर क्या है? सोडा वाटर क्या है भाई? आप कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पानी में जब आप डिसॉल्व करवाते हैं तो ये कार्बोनिक एसिड बनाती है। क्या बनाती है? Carbonic acid. कौन सा एसिड? Carbonic acid. कौन सा एसिड? Carbonic acid. इसका मतलब ये कैसा सब्सटेंस है? एसिडिक सब्सटेंस है। इसमें भी क्या होना चाहिए? लाल होना चाहिए। विनेगर, ये तो diluted form of acetic acid है, एसिडिक सब्सटेंस है। विनेगर क्या है? सिरका। ये किसका डाइल्यूटेड फॉर्म है? विनेगर किसका डाइल्यूटेड फॉर्म है? डाइल्यूटेड फॉर्म, यानी इसमें पानी ज्यादा है, एसिड कम है। क्या है? पानी ज्यादा है, एसिड कम है, diluted form of acetic acid, तो यहां पर भी लाल होगा। और बेकिंग सोडा क्या है? एक माइल्ड बेस है, स्ट्रॉन्गर बेस नहीं है, एक वीक बेस है। तो वीक बेस के केस में क्या होगा? यहां पे डार्कर रेड हो जाएगा। और मान लीजिए यहां पर NaOH होता यानी कास्टिक सोडा होता, तो काफी स्ट्रॉन्ग बेस है, वहां पे पीला हो जाता। समझ रहे हो क्या? ये देखो यहां पर मैंने इधर डायग्राम भी दे रखा है भाई, जैसे सिट्रिक एसिड है, सिट्रिक एसिड है, है ना। देखो मान लो कुछ नहीं है तब तो लाल, विनेगर आया, विनेगर आया तब भी लाल। सिट्रिक एसिड यानी लेमन जूस जिसमें सिट्रिक एसिड और एस्कॉर्बिक एसिड है, तब भी मेरे दोस्त क्या होगा, लाल होगा। बेकिंग सोडा वीकर बेस है तो डार्कर रेड। और आप देखिए अगर आप और स्ट्रॉन्गर बेस में चले गए, ड्रेन क्लीनर मतलब NaOH, caustic soda, ठीक है ना, स्ट्रॉन्ग बेस, तो उस केस में क्या हो गया, येलो कलर हो गया। समझ में आ गई मेरी बात? ये एनसीईआरटी की एक्टिविटी आसान है क्या? ये अब आपको क्लियर हो गई। अगर मान लीजिए इसे सवाल आएगा आप आसानी से कर लेंगे, गारंटी है। ठीक है, बहुत बढ़िया भैया। चलिए इस तर्ज पे हमने अपना पहला टॉपिक पांच में से खत्म कर दिया। दूसरा टॉपिक स्टार्ट करते हैं, रेडी हो जाइए। Second topic, chemical properties of acids and bases. अब इनको मैं सवालों के थ्रू कराने की कोशिश करूंगा, जल्दी जल्दी सवाल लगाएंगे और आंसर पे पहुंच जाएंगे। देखिए अब सवाल को आपको क्या करना है, सबसे पहले पढ़ना है, स्क्रीन को पॉज करना है, फिर आंसर करना है। मैं डायरेक्टली एक्सप्लेनेशन दूंगा। देखिए, identify the types of reaction when the zinc granules, zinc granules का मतलब होता है जिंक के छोटे छोटे टुकड़े, react with the dilute hydrochloric acid. अब ये रिएक्शन तो पढ़ के आए हो, बार बार पढ़ रहे हो ये रिएक्शन तो। तो मेरे दोस्त मेटल को अगर आपने मेरे से केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस पढ़ा है तो वहां पर ये रिएक्शन मैंने करवाई थी। मेटल की रिएक्शन जब डाइल्यूट एसिड से होती है तो वो सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस देता है, लेकिन इस रिएक्शन की एक कंडीशन है, ये कब होगी, जब reactivity of metal is greater than that of hydrogen in acid. Acid में प्रेजेंट जो हाइड्रोजन है मेरे दोस्त, उससे ज्यादा जब रिएक्टिविटी हो जाएगी मेटल की, उसी केस में वो इसको डिस्प्लेस कर पाएगा एसिड से। अब जैसे जिंक है तो जिंक की रिएक्टिविटी क्या है, देखो कुड़ी नाल कार मांगो अल्टो, जिसको यानी जिंक, जिसको फिर लेकर हम ये हाइड्रोजन, तो जिंक इधर है हाइड्रोजन इधर है, zinc is more reactive than hydrogen, it will displace it from hydrogen, ये hydrochloric acid, and it will form ZnCl2, zinc chloride, and hydrogen gas is also released. ठीक है, ये एसिड कौन सा है, this acid is hydrochloric acid. कौन सा एसिड है, this acid is hydrochloric acid. कौन सा एसिड है दोस्त, ये कौन सा एसिड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है।
कौन सा एसिड है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। I hope जब आप ये लेक्चर देख रहे हैं तो आप केमिस्ट्री के बेसिक्स देख कर आए हैं, आपको फॉर्मूला बनाना आता है, आपको ये पता है कि HCl hydrochloric acid का फॉर्मूला है, ठीक है, H2SO4 sulphuric acid का फॉर्मूला है, HNO3 nitric acid का फॉर्मूला है, HBr hydrobromic acid का फॉर्मूला है, HI hydroiodic acid का फॉर्मूला है, ठीक है। सारी बेसिक चीजें आपको पता है। अब देखिए दोस्तों, यहां पर हमारा जब जिंक डाइल्यूट HCl से रिएक्ट करता है, और याद रखना एसिड हमेशा डाइल्यूटेड फॉर्मेट में ही होगा, कंसंट्रेटेड एसिड मत लेना, डाइल्यूटेड एसिड के साथ ही ये रिएक्शन होगी। तो मेटल प्लस डाइल्यूट एसिड हमेशा सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस देगा। अगर आपको सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस चाहिए तो एसिड हमेशा डाइल्यूट होना चाहिए, ठीक है। ZnCl2 plus hydrogen gas देगा। सोल्यूशन कैसा होता है? ये कलरलेस सोल्यूशन होता है, कलरलेस सोल्यूशन, ठीक, और हाइड्रोजन गैस आई। अब हाइड्रोजन गैस का टेस्ट क्या है कि अगर आप एक बर्निंग स्प्लिंटर ले आएंगे इसके पास में, मान लीजिए जिस टेस्ट ट्यूब में रिएक्शन हो रही है इसके पास में एक जलती हुई कैंडल या कोई ऐसे माचिस की तीली ले आएंगे, तो ये स्क्वीकी पॉप साउंड, एक छोटा सा एक्सप्लोजन होता है, उससे जलती है, जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। मैंने काफी बार किया भी है, मेरे इंट्रो में भी आपने देखा होगा, हाइड्रोजन गैस को मैं जला रहा हूं, ठीक है। अब ये टाइप ऑफ रिएक्शन क्या है, देखिए इसके अंदर अगर आपने देखा हो तो एक मेटल एक नॉन मेटल को डिस्प्लेस कर रहा है, तो ये metal non metal displacement reaction है। कैसी है? Metal non metal displacement reaction, metal non metal को डिस्प्लेस कर रहा है, metal non metal displacement reaction है। और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस आपको पता है कि रिडॉक्स रिएक्शन तो होती है, and most of the cases में एक्सोथर्मिक भी होती है, इसीलिए इस रिएक्शन में काफी ज्यादा हीट निकलने वाली है, ठीक है दोस्त, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट एक्सोथर्मिक एंड रिडॉक्स होगी ये reaction, displacement exothermic and redox reaction. तो metal plus dilute acid will give salt plus hydrogen gas, ये आपको याद होना चाहिए। अब मेरे दोस्त मैं आपको एक बढ़िया सी वीडियो दिखा देता हूं, फटाफट से आप लोग देख लीजिए इस पर्टिकुलर चीज को, ठीक है। I hope दोस्तों आपको ये अच्छा लगा, आपको ये समझ में आया कि भैया hydrogen gas burns with a squeaky pop sound. अब मैंने तो काफी ज्यादा हाइड्रोजन गैस भरी थी तो बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन काफी ज्यादा धमाके वाला मिक्सचर बनाती है, ठीक है। तो एक तरीके से छोटा एक्सप्लोजन होता है, this is nothing but a small explosion, समझ गए आप, ये एक स्मॉल एक्सप्लोजन है, एक धमाका है, ठीक है भैया, बहुत बढ़िया। चलिए आगे चलते हैं। When we put a raw egg inside a beaker containing vinegar, there are bubbles of gas X. Identify the gas X. अब आप फटाफट से स्क्रीन को पॉज करिए और इस सवाल का आंसर करिए।
तो दोस्तों देखिए इस सवाल में क्या कंसेप्ट लग रहा है। देखिए रॉ एग, तो इसके जो एग शेल्स होते हैं यानी अंडे के जो शेल्स हैं व्हाइट कलर के, ये कैल्शियम कार्बोनेट से बने होते हैं। किससे? कैल्शियम कार्बोनेट से, जिसका कॉमन नेम है मार्बल, लाइमस्टोन या फिर चॉक। अब इस मेटल कार्बोनेट की रिएक्शन है ना, मेटल कार्बोनेट की रिएक्शन हम विनेगर से करवा रहे हैं। विनेगर क्या है? Diluted form of acetic acid है, और एसिटिक एसिड का फॉर्मूला होता है C H three C double O H. Sunil भैया डाइल्यूटेड फॉर्म का मतलब क्या हुआ? भाई पानी ज्यादा है और एसिड की मात्रा बहुत कम है, इसे विनेगर कहते हैं, हिंदी भाषा में सिरका कहते हैं, जिससे आप नूडल बनाते हैं, यह है विनेगर, एसिडिक सब्सटेंस है। तो एक तरीके से मेटल के कार्बोनेट की रिएक्शन एसिड से हो रही है, मेटल के कार्बोनेट की रिएक्शन एसिड से हो रही है, मेटल के कार्बोनेट की रिएक्शन एसिड से हो रही है। हाँ जी भैया, तो देखिए मेटल कार्बोनेट या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट, हाइड्रोजन कार्बोनेट को हम और क्या बोलते हैं, बाय कार्बोनेट भी कहते हैं। तो अगर आपको किसी ने बोला सोडियम बाय कार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, तो वो एक ही बात कह रहा है। तो अगर ये कार्बोनेट वाले जो सॉल्ट से मेटल के एसिड से रिएक्ट करेंगे तो ये salt plus water plus carbon dioxide बनाएगा। अब जैसे मान लीजिए यहां पर आपके पास था कैल्शियम, ये कटायनिक पार्ट है, कार्बोनेट आपका अनायनिक पार्ट है, फिर एसीटेट आपका अनायनिक पार्ट है और ये हाइड्रोजन आपका कटायनिक पार्ट है। ये अनायनिक पार्ट और ये कटायनिक पार्ट। ये बेसिकली क्या होता है, ये होता है C H three C double O one minus acetate, acetate ion होता है। ठीक, कटायंस अनायंस को एक्सचेंज करवाओ, कटायंस अनायंस को एक्सचेंज करवाओ तो यहां पे क्या बनेगा, अनायन इसका कटायन इसका, तो बनेगा कैल्शियम एसीटेट। ये रहा कैल्शियम एसीटेट। हाइड्रोजन और कार्बोनेट मिलके बनाते हैं H2CO3, याद रखना कार्बोनिक एसिड बनाते हैं, जो फर्दर टूट जाता है इसके अंदर। क्या बनाते हैं? कार्बोनिक एसिड बनाते हैं। किताब में स्टेप मिसिंग है लेकिन मैं बता देता हूं, कैल्शियम इसका और इसका एसीटेट मिलके क्या बनाएंगे, कैल्शियम एसीटेट। बचा इसका हाइड्रोजन, बचा इसका कार्बन, ए बचा इसका कार्बोनेट, हाइड्रोजन और कार्बोनेट, हाइड्रोजन और कार्बोनेट, अगर इनकी वैलेंसीज को क्रिस क्रॉस करोगे तो हाइड्रोजन की वैलेंसी वन, कार्बोनेट की वैलेंसी टू, बनेगा H two C O three. ये H two C O three टूटता है किसमें, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड में। तो तुम्हारे लिए प्रोडक्ट बनाना काफी आसान हो गया। अब ये टूटेगा इसके अंदर, ठीक है। तो पहले तो ये रिएक्शन का प्रकार क्या हुआ, ये रिएक्शन कौन सी है सुनील भाई, ये कौन सी रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं है क्या? कटायंस अनायंस को एक्सचेंज करवाए तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। हाँ जी भैया डबल डिस्प्लेसमेंट है। और डबल डिस्प्लेसमेंट के अंदर कौन सी है ये, इसे हम कहते हैं गैस फॉर्मिंग रिएक्शन। कौन सी, कौन सी रिएक्शन? Gas forming reaction. कौन सी रिएक्शन? Gas forming reaction.
एक गैस का निर्माण हो रहा है ना यहां पे, इसीलिए इसे कहते हैं gas forming reaction, which is nothing but a type of a double displacement reaction. अब मान लीजिए कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है तो इसको टेस्ट कैसे करेंगे आप? फर्स्ट चैप्टर में एक्सपेरिमेंटली भी दिखाया था मैंने, वीडियो देख सकते हैं आप। ये लाइम वाटर को मिल्की कर देती है, यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के एक्वस सोल्यूशन से आप इसको पास कीजिए। आपने अगर इसको एक्सपेरिमेंटली नहीं देखा है तो फर्स्ट चैप्टर की वीडियो देखना, मैंने वहां बताया है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के एक्वस सोल्यूशन से आप कार्बन डाइऑक्साइड को पास करवा दीजिए, ये बेसिकली CaCO3 का निर्माण कर देगी। किसका? CaCO3 का निर्माण कर देगी। एंड इसी वजह से ये सोल्यूशन मिल्की या फिर टर्बिड हो जाता है, मतलब दूधिया या फिर धुंधला हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप एक्सेस में कार्बन डाइऑक्साइड पास करेंगे, excess of carbon dioxide gas pass through lime water, तो होगा क्या? CaCO3 plus H2O में आपने काफी ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पास करी तो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बना देगा। क्या बना देगा? कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या कैल्शियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं इसको, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बना देगा। इसका कलरलेस सोल्यूशन बन जाएगा। समझा पाया? देखो फिर से रिवाइज करवाता हूं। आपने अगर मेटल का कार्बोनेट या हाइड्रोजन कार्बोनेट की रिएक्शन एसिड से करवाई, जैसे यहां पे CaCO3 metal carbonate था और CH3COOH आपका एसिड था, ये अनायन, ये कटायन, ये कटायन, ये अनायन, तो कटायन से अनायन को एक्सचेंज किया तो ये कैल्शियम एसीटेट लिख देता हूं, कैल्शियम एसीटेट का निर्माण किया हमने, कलरलेस सोल्यूशन होता है। साथ में हाइड्रोजन और कार्बोनेट मिलके बनाएंगे H2CO3, जो टूटेगा H2 और CO2 में। अब कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकली है तो इसका कंफर्मेशन करने के लिए आप इसको दूसरी टेस्ट ट्यूब से कनेक्ट कर दो, यानी जिस टेस्ट ट्यूब में CO2 निकल रही है उसमें से एक डिलीवरी ट्यूब निकाल के दूसरी टेस्ट ट्यूब में लाइम वाटर ले लो, तो लाइम वाटर को ये क्या कर देगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या कर देगी, मिल्की बना देगी। और मिल्की क्यों बनेगा? क्योंकि यहां पर बन रहा है कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। So excess of carbon dioxide gas अगर आपने पास करी तो excess of carbon dioxide gas क्या करेगी, इससे इंटरेक्ट करके कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बनाएगी, जो आपका कलरलेस सोल्यूशन होता है, ठीक है। हाँ जी भैया, अब इस रिएक्शन का तो टाइप आपको समझ में आ गया, ये वाली रिएक्शन, ठीक है ना, ये वाली रिएक्शन तो आपको क्लियर हो गई। इस रिएक्शन का टाइप क्या होगा, पिछले चैप्टर में बताया था, ये भी डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जाम्पल है। किसका? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल है, ठीक। डबल डिस्प्लेसमेंट में कौन सा प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है, क्योंकि एक insoluble white solid calcium carbonate का निर्माण हो रहा है। हाँ जी भैया, इसका एक और टाइप है, इसका एक और टाइप है जो आपको थोड़ी देर में अभी आगे समझ में भी आएगा, लेकिन अभी लिख देता हूं ताकि आगे रिलेटेबल लगे। अभी लिख देता हूं ताकि आगे रिलेटेबल लगे। मेटल के hydroxides, most of the metal के हाइड्रोक्साइड्स बेस होते हैं, तो ये बेस, ये नॉन मेटल का ऑक्साइड, कुछ नॉन मेटल के ऑक्साइड्स एसिडिक होते हैं, तो acid will give salt plus water, यानी एक तरीके से न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन दे रहा है। इसके बारे में मैं आपको अभी आगे और अच्छे से बताऊंगा। Base plus acid will give salt plus water, तो ये दूसरी टाइप भी है, इसी का दूसरा टाइप क्या, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी है ये। तो डबल डिस्प्लेसमेंट के टोटल तीन टाइप्स होते हैं, ठीक है ना। ये बाकी के दोनों टाइप्स है उसके, वन टू, ये वन। देख रहे हो, डबल डिस्प्लेसमेंट के तीन टाइप है, प्रेसिपिटेशन, न्यूट्रलाइजेशन और गैस फॉर्मिंग। ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का गैस फॉर्मिंग है, ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है, और साथ ही साथ ये basic substance, acidic substance, salt और वाटर, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी है, यानी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। ठीक है, चलो अगला सवाल करेंगे, जल्दी से स्क्रीन को पॉज करेंगे और इस सवाल का आंसर करेंगे। अब देखिए फटाफट से क्या है। अब black metal oxide X reacts with dilute hydrochloric acid to form another compound Y that turns the color of the solution to blue green. क्या बात है। Identify X, Y and the type of reaction. Black metal oxide, अब देखिए लेड का ऑक्साइड होता है येलो कलर का, ठीक, तो ये ऑप्शन तो गलत है। Cu2 होता है बेसिकली रेड कलर का, तो ये ऑप्शन भी गलत है। ये आता है कॉपर का ऑक्साइड, ये होता है ब्लैक कलर का। आइए इस पे हम लोग एक बार ट्राई करके देखते हैं। और इसका ये जो CuCl2 ये ब्लू ग्रीन होता है, तो ये लग रहा है कि हाँ ये सही जा रहा है, ये सही जा रहा है। आइए देखते हैं। तो दोस्तों मेटल का ऑक्साइड लिया हमने, क्या लिया, मेटल का ऑक्साइड लिया, मेटल का ऑक्साइड लिया, ठीक है। अब यहां पे मेटल का ऑक्साइड क्या था, बेसिकली कॉपर ऑक्साइड, और एसिड लिया हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। अब देखो कॉपर बेसिकली क्या है, कटायन है, और ऑक्सीजन बेसिकली अनायन है। उसी प्रकार ये बेसिकली कटायन है और ये बेसिकली अनायन है। ध्यान से सुनना अभी, metal oxide plus acid, metal oxide plus acid, cation anion, cation anion, exchange कर दो कटायन अनायंस को, इसका कटायन इसके अनायन के साथ, इसका कटायन इसके अनायन के साथ, exchange the cations and anions, cation anion, cation anion, ये कटायन इस अनायन के साथ, ये कटायन इस अनायन के साथ, एक्सचेंज कर दो। तो कॉपर और Cl कॉपर क्लोराइड का निर्माण करेगा और H और O मिलके H2O का निर्माण करेगा। क्या बात है सुनील भैया। तो सबसे पहले तो ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। कौन सी है? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। अब डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के तीन प्रकार में से कौन सा प्रकार है वो मैं आपको बताता हूं। ये एसिड, अब देखिए सुनना, कुछ मेटल के oxides and hydroxides and ammonium hydroxide आपके बेसिक होते हैं नेचर में। मेरी बात को सुनिए, मेटल के कुछ ऑक्साइड्स, कुछ हाइड्रोक्साइड्स बेसिक होते हैं along with ammonium hydroxide. Ammonium hydroxide क्यों लिया? क्योंकि ये नॉन मेटेलिक हाइड्रोक्साइड है, नॉन मेटेलिक है ना, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन नॉन मेटेलिक है, नॉन मेटेलिक हाइड्रोक्साइड है, इसीलिए स्पेसिफिकली लिया इसको मैंने, नॉन मेटेलिक हाइड्रोक्साइड है, ठीक है। हाँ, तो यानी यहाँ पे सुनील भैया मेटल का ऑक्साइड क्या बेस की तरह रिएक्ट कर रहा होगा क्या? अगर ये एसिड है तो मेरे दोस्त ये बेस है, तो acid plus base will give salt plus water. ये कौन सी रिएक्शन होती है? न्यूट्रलाइजेशन ही तो होती है। कौन सी रिएक्शन होती है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन ही तो होती है। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या होती है? Acid plus base will give salt plus water, ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। भाई अगर ये एसिड था तो मेटल का ऑक्साइड किस तरह बिहेव कर रहा था? बेस की तरह बिहेव कर रहा था, तभी तो सॉल्ट प्लस पानी आया। तो मेरे दोस्त यहाँ से कंक्लूजन आपको पता होना चाहिए कि कुछ मेटल के ऑक्साइड्स और hydroxides and ammonium hydroxide basic है, तो बाकी क्या है? बाकी एम्फोटेरिक है। Rest metal oxides and hydroxides are amphoteric, जो नेक्स्ट चैप्टर में बताऊँगा। एम्फोटेरिक का मतलब क्या है? एसिड की तरह भी बिहेव कर सकते हैं और बेस की तरह भी बिहेव कर सकते हैं, इसको एम्फोटेरिक कहते हैं। मतलब कुछ ऐसे ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स होते हैं मेटल के जो एम्फोटेरिक हैं, यानी अगर उनको भारी बेस दिख गया तो बोलेंगे मैं एसिड हूँ, भारी एसिड दिख गया तो बोलेंगे मैं बेस हूँ, और बाकी जो मेटल के ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स और अमोनियम हाइड्रोक्साइड है वो बेसिक होता है। तो ये acid plus base will give salt plus water, double displacement reaction हो रही है, कटायंस एंड आयन एक्सचेंज हो रहे हैं, और कौन सी रिएक्शन है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, जो कि न्यूट्रलाइजेशन किसका टाइप है? डबल डिस्प्लेसमेंट का टाइप है। हाँ जी भैया। सुनील भैया कलर ऑफ द सोल्यूशन क्या होता है? ब्लू ग्रीन होता है, बिल्कुल ब्लू ग्रीन कलर का सोल्यूशन होता है, ब्लू ग्रीन सोल्यूशन होता है। कॉपर ऑक्साइड कौन से कलर का होता है? कॉपर ऑक्साइड बेसिकली काले कलर का होता है। इस काले कलर के कॉपर ऑक्साइड को आपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डाला तो ब्लू ग्रीन कलर का सोल्यूशन आएगा, साथ में पानी बनेगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, हाँ जी भैया, चलो बढ़िया से अब आगे चलते हैं। देखिए, acids release H plus ion, but they, but do they have an independent existence? Most of the acids जो हमारे कोर्स पे हैं वो हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं। मोस्ट ऑफ द acids जो हमारे कोर्स में हैं, है ना, या हमारे कोर्स के आप सारे acids कह सकते हैं जो हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं। Acids are, acids are hydrogen containing compounds, कैसे हैं? हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं, ठीक। जैसे HCl hydrochloric acid, HNO3 nitric acid, H2SO4 sulphuric acid, ठीक है ना, HBr hydrobromic acid, HI hydroiodic acid etcetera. ये सारे के सारे क्या है? हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड है। अब ये कह रहा है क्या एसिड H प्लस आयंस को, acid release H plus ion but do they have an independent existence? भाई acids अपने अंदर से इस H plus यानी ये जो आयन है H, इसको रिलीज करते हैं, H plus ion को रिलीज करते हैं, तो क्या ये अकेला रह सकता है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है नो। इसका आंसर क्या है? नो। अब जैसे मान लेते हैं, कंसेप्ट मैं आपके समक्ष लेता हूं, मान लीजिए एक एसिड है HX, तो ये एक्वस यानी जब अपन इसको पानी में डिसॉल्व करते हैं, एसिड है मेरे पास HX, इसको पानी में डिसॉल्व करते हैं तो ये टूटता है और बनाता है H plus aqueous, या फिर हम इसको कहते हैं H3O plus, plus ये बनाता है आपका X minus. समझिए X माइनस एक्वस, यानी H के साथ जो भी आपका नॉन मेटालिक पार्ट है, जैसे नॉन मेटालिक पार्ट यहाँ पे Cl है, यहाँ पे नाइट्रेट है, यहाँ पे सल्फेट है, यहाँ पे ब्रोमाइड, यहाँ पे आयोडीन, या ब्रोमीन है, आयोडीन है, क्लोरीन है, नाइट्रेट है, सल्फेट है, है ना, या bromide, iodide, sulphate, nitrate, chloride, ये है, ये निकलेगा। अब क्या ये H plus अकेला रहता है या ऐसे रहता है, ये मैं आपको समझाता हूं। तो H plus की कोई इंडिविजुअल एग्जिस्टेंस या इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है। क्यों नहीं है, मैं आपको वो समझाता हूं। H plus का मतलब क्या है, आप पहले ये समझो H plus का मतलब क्या है। अगर मैं आपको बोलता हूं कि इसके अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं, तो मेरे दोस्त इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं, एक है। मैं आपसे पूछता हूं इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, देखिए हाइड्रोजन में एक प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन होता है, वो एक इलेक्ट्रॉन भी जब चला जाएगा तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, इस पे जीरो इलेक्ट्रॉन है और इस पे जीरो न्यूट्रॉन्स है, ठीक है ना। इसको H plus कहते हैं। ये बेसिक्स आई होप आपने पढ़े हैं कि H plus का मतलब क्या हुआ, कि H plus का मतलब ये कि इसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन एक बचा है, इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन तो वैसे भी हाइड्रोजन में नहीं होते, प्रोटियम में। भाई हाइड्रोजन का सबसे कॉमनली प्रेजेंट जो स्पीशी है दैट इज प्रोटियम, जिसमें एक प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन और जीरो न्यूट्रॉन होता है। अब ये एक इलेक्ट्रॉन भी चला जाएगा तो इस पे पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा, बस एक प्रोटॉन ही तो बचा है। हाँ, तो ये एक्चुअली में है क्या, it is a bare positive charge, सिर्फ और सिर्फ एक पॉजिटिव चार्ज है। एंड इस बेयर पॉजिटिव चार्ज का क्या है, एक्सट्रीमली स्मॉल साइज है, एक्सट्रीमली स्मॉल साइज।
बेयर पॉजिटिव चार्ज है ये, this is nothing but a bare positive charge and it has an extremely small size. जिस वजह से होता क्या है मेरे दोस्त, होता क्या है, ये काफी ज्यादा अनस्टेबल है, क्योंकि ये तो सिर्फ और सिर्फ एक प्रोटॉन है ना, कैसे स्टेबल हो सकता है? अनस्टेबल एंड हाईली रिएक्टिव है, काफी ज्यादा अनस्टेबल है, और जो चीज अनस्टेबल होती है वो जल्दी से जल्दी रिएक्ट करना चाहती है ताकि वो स्टेबल हो सके। ठीक है, तो ये क्या करेगा, अटैचेस विद वाटर मॉलिक्यूल, ये पानी के मॉलिक्यूल से अटैच कर जाएगा, attaches with water molecule, attaches with water molecule and ये क्या बना लेगा, ये बेसिकली बना लेगा एच थ्री ओ प्लस, या इसको हम बोलते हैं एच प्लस एक्वस। क्या बोलते हैं, एच प्लस एक्वस। मेरी बात समझिए, acids पानी में जैसे ही H plus ion को देते हैं तो H plus individually या इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकता, because H plus में एक प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन जीरो है, न्यूट्रॉन जीरो है। काफी, ये क्या सिर्फ एक बेयर पॉजिटिव चार्जर काफी ज्यादा छोटा है साइज में। अब होता क्या है इससे कि काफी ज्यादा अनस्टेबल और हाईली रिएक्टिव है, जल्दी रिएक्ट करना चाहता है। तो जैसे ही आपने पानी में इसको डिसॉल्व करवाया, वाटर सॉल्वेंट है ना, तो ये H plus aqueous यानी ये वाटर से अटैच हो जाता है, H plus aqueous और H three O plus बना लेता है। यानी ये करता क्या है, ये करता क्या है, ये करता क्या है, इसकी सिंपल इंटरप्रिटेशन क्या है, ये करता क्या है, अटैचेस विद वाटर, ठीक है ना, करता क्या है, इसको अगर ऐसे बनाना चाहूं तो इसको ऐसे बना सकता हूं मैं, और आपके लिए आसान हो जाएगा ये समझना, ठीक है। ये क्या करता है, अटैचेस विद वाटर मॉलिक्यूल का मतलब है ये H plus क्या करता है, H two O के साथ अटैच होके H three O plus बनाता है, जिसको हम लोग H plus aqueous भी कहते हैं। ये ऐसे कर लेता है, समझ रहे हो, ये फटाफट से वाटर पे अटैच होके H three O plus बना लेता है या H plus aqueous बना लेता है। इसे हाइड्रोनियम, हाइड्रोनियम आयन कहते हैं, हाइड्रोनियम आयन कहते हैं, ठीक है, ये बना लेता है। और acids का जो एसिडिक कैरेक्टर है जस्ट because of this है, है ना। एसिडिक कैरेक्टर इनका कब है, acidic character is because of this, acidic character is because of this. याद रखिएगा acids का एसिडिक चरित्र इसकी वजह से ही है, ठीक है सुनील भैया, आगे चलेंगे, ठीक है, चलिए। Now role of water in the dissociation of acids, पानी का क्या रोल है? क्या बिना पानी के acids अपना एसिडिक कैरेक्टर नहीं शो करेंगे? प्रूव कर लेते हैं, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, इसको प्रूव कर लेते हैं। Let's prove this. तो आपने क्या किया, आपके पास एक बॉइलिंग ट्यूब में कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड था, दूसरी के अंदर आपने सोडियम क्लोराइड को ले लिया, तो सोडियम क्लोराइड और sulphuric acid, concentrated sulphuric acid और सोडियम क्लोराइड आपस में रिएक्ट करके sodium hydrogen sulphate and hydrogen chloride gas का निर्माण करते हैं, ठीक है ना। अब जैसे ही हाइड्रोजन क्लोराइड गैस का निर्माण होता है तो यहां पर हम ये टेस्ट करना चाहते हैं कि क्या ये गैस भी एसिडिक है या इसको जब पानी मिलता है तब ये एसिडिकली बिहेव करती है, ये प्रूव कर रहे हैं, समझ रहे हो भाई। ये जो गैस रिलीज हुई क्या ये एसिड की तरह बिहेव करती है गैसेस स्टेट में, या इनको जब पानी मिलेगा तभी बिहेव करेंगे। तो देखो आपने क्या किया, आपने ड्राई ब्लू लिटमस पेपर को इस HCl gas में, इस HCl gas जहां पे रिलीज हो रही है इसके पास आप सूखा हुआ लिटमस पेपर लाए, और ब्लू लिटमस पेपर कैसा रंग देगा? देखिए आपका लिटमस न्यूट्रल में कैसा था, पेल पर्पल था, एसिड्स में लाल था और बेसिस में ब्लू था। लिटमस का जब बेसिक कैरेक्टर बढ़ाते हैं तो नीला हो जाता है वो, यानी उसमें बेसिक कैरेक्टर बढ़ चुका है। उसमें से एक पेपर को डिप करके अगर आपने सुखाने रखा तो वो ब्लू लिटमस पेपर है। ब्लू लिटमस पेपर एसिड्स में लाल हो जाता है, बेसिस में कोई कलर चेंज नहीं करता। तो dry blue litmus paper held in HCl, no change in colour, यानी HCl gas ने एसिडिक नेचर शो नहीं किया, ठीक है। लेकिन जैसे ही मेरे दोस्त आप मॉइस्ट ब्लू लिटमस पेपर ले गए, यानी एक गीला ब्लू लिटमस पेपर ले गए, वो फटाफट से लाल हो जाएगा। अब इससे क्या पता चलता है मेरे दोस्त, इससे पता चलता है कि acid show their acidic character due to the H plus aqueous और H three O plus ion that are produced in the aqueous solution. यानी जब पानी सॉल्वेंट होगा तभी तो वो अपने एसिडिक कैरेक्टर को रिलीज कर पाएंगे। और मैंने आपको अभी बताया acids का एसिडिक कैरेक्टर किस वजह से है, H plus aqueous और H three O plus की वजह से। H plus aqueous कहां बनता है भाई, पानी में ही तो बन रहा है। पानी में एसिड H plus देता है, वो H2O से कंबाइन होकर क्या बना लेता है, H3O plus बना लेता है या H plus aqueous बना लेता है। तो acids का एसिडिक कैरेक्टर कहां पे आता है, पानी में आता है, समझ रहे हो? हाँ जी भैया। और ब्लू लिटमस पेपर का रंग जो होता है वो कैसा कैसा होता है वो मैं आपको बता देता हूं। ब्लू लिटमस पेपर ये एक्चुअली क्या है, बेसिक होता है, नेचर में बेसिक होता है। तो जैसे ही आप न्यूट्रल एंड बेसिक सॉल्यूशन की बात करेंगे और आप अगर एसिडिक सॉल्यूशन की बात करेंगे तो इसका रंग कैसा होगा, देखिए एसिड में क्योंकि ये बेसिक सब्सटेंस होता है ना भाई, जब आपने लिटमस सॉल्यूशन का बेसिक कैरेक्टर बढ़ाया तो वो नीला हो गया, यानी वो पहले ही बेसिक है। उसमें आपने पेपर डिप करके सुखाया तो ब्लू लिटमस पेपर बना, तो वो इसमें रंग थोड़ी चेंज करेगा, वो तो acids में लाल होगा, acids में परिवर्तन देगा, और इनमें क्या रहेगा, इनके अंदर बेसिकली ब्लू ही रहेगा, याद रखना।
ठीक, हाँ ठीक है ना, हाँ जी भैया। सिमिलरली अगर हम बात करें रेड लिटमस पेपर की, मेरे दोस्त अगर हम बात करें फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास रेड लिटमस पेपर होता, ठीक है ना, तो वो कैसे बिहेव करता न्यूट्रल एंड एसिडिक में, और बेसिक में कैसा होता। तो दोस्तों अब ये बेसिकली एसिडिक होता है, इसलिए न्यूट्रल और एसिडिक में ये बेसिकली लाल रहेगा और बेसिक में कैसा हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा, ठीक है ना, कैसा हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। याद रखना इस बात को भाई। लिटमस का जब आपने एसिडिक कैरेक्टर बनाया तो रेड लिटमस सॉल्यूशन बना, आपने एक पेपर डिप करके सुखाने रखा, रेड लिटमस पेपर बना, न्यूट्रल और एसिडिक में लाल ही रहेगा, बेसिक में नीला हो जाएगा, ठीक है। हाँ जी भैया, आगे चलते हैं। अब इस पर्टिकुलर चीज को करने के लिए एक Important Condition है दोस्तों। मान लीजिए आपको अच्छी तरीके से टेस्ट करना है कि HCl gas जो है, यानी HCl जो है वो गैसियस स्टेट के अंदर एसिड की तरह बिहेव नहीं कर रहा, उसे पानी की जरूरत है। आप समझ रहे हो ना, यहां पे पानी के होने से क्या हुआ, यहां पानी के होने से क्या हुआ कि जो HCl आपकी गैस थी ये बेसिकली पानी के अंदर क्या हुआ, पानी के अंदर बेसिकली डिसॉल्व होने की वजह से इसने HCl aqueous बना दिया, समझ गए आप। और ये HCl aqueous आपका डिसोसिएट किसमें होता है, H plus aqueous plus Cl one minus aqueous में डिसोसिएट होता है। ये एक्चुअल रिएक्शन हो रही है। इस गैस को अगर पानी मिलेगा तो पानी के अंदर ये डिसोसिएट कर जाएगी H plus aqueous और Cl minus aqueous में, और इसी की वजह से एसिडिक कैरेक्टर होता है एसिड्स का। लेकिन इसको अच्छी तरीके से टेस्ट करना है तो मान लो अगर आपकी कंडीशंस ह्यूमिड है, मान लो आपकी कंडीशंस क्या है, ह्यूमिड है, मतलब एयर में क्या है, moisture in air is high, तो क्या हो सकता है मेरे दोस्त, तब यहां पर आपकी ऑब्जर्वेशन गलत हो सकती है। मतलब भाई आप तो सूखा लिटमस पेपर लेकर बैठे थे लेकिन तब भी रंग बदल गया। ड्राई ब्लू लिटमस पेपर लेकर बैठे थे आप, HCl gas का वेट कर रहे थे, वो आई और रंग बदल के चली गई। तो आप बोलोगे अरे यार गैसेस भी एसिडिक बिहेवियर शो करती है। एक्चुअली में हुआ क्या, एयर में मॉइस्चर ज्यादा था, उस मॉइस्चर से HCl gas ने इंटरेक्ट किया, उसको वो मीडियम मिल गया, वो उसमें डिसॉल्व कर गई, उसने आयंस रिलीज कर दिए। अब वो जैसे ही आएगी तो रंग बदल देगी। तो आपको ये इंश्योर करना है कि मॉइस्चर ना हो, तभी आप गैस को अच्छे से टेस्ट कर पाओगे। तो hydrogen chloride gas is first pass through a guard tube, इसे ड्राइंग ट्यूब कहते हैं। क्या कहते हैं, ड्राइंग ट्यूब, ठीक है ना, containing anhydrous calcium chloride which absorbs the moisture and makes the gas dry. ये एक्चुअली में क्या होता है, ड्राइंग एजेंट होता है। क्या होता है, ड्राइंग एजेंट, या इसको बेसिकली बोलते हैं डेसिकेंट।
जिसका काम होता है मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करना। इसको ऐसे समझो, तुम्हें HCl gas बिल्कुल सूखी सूखी गैस चाहिए थी ताकि तुम ये टेस्ट कर सको कि गैसेस यानी acids पानी में ही अपने एसिडिक कैरेक्टर को शो करते हैं। सूखा लिटमस पेपर, सूखी गैस, नो चेंज। लेकिन अगर एयर में मॉइस्चर होता तो ये गैस गीली होकर आती और यहां पे ड्राई ब्लू लिटमस पेपर को ये क्या कर देती, लाल में कन्वर्ट कर देती, तुम्हारी ऑब्जर्वेशन गलत हो जाती। तो गैस को पहले ही हम क्या करते हैं, यहां पे गैस को पहले ही सुखा कर भेजते हैं। यानी एक तरीके से तुम नहा कर आए हो और ये तुम्हारे टॉवल का काम कर रहा है कि नहा कर आए और तुमको सुखाया और तुमको बाहर भेज दिया, ठीक है ना, ऐसा समझ में आ गया, ऐसा क्लियर है। इसे ड्राइंग एजेंट या डेसिकेंट कहते हैं एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड को, ठीक है। हाँ जी भैया सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए बहुत अच्छा सवाल है। You are given aqueous solutions, यानी आपने एक्वस सॉल्यूशन यानी पानी सॉल्वेंट है और four hydrogen containing compounds, that is आपके पास ग्लूकोज है, अल्कोहल है, सल्फ्यूरिक एसिड है और हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। Now which of the given solutions will glow a bulb when connected to an electric circuit and why? इनमें से कौन सा बिजली कंडक्ट करेगा एंड why? अब स्क्रीन को पॉज करके आप आंसर कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूं। देखिए ग्लूकोज एंड अल्कोहल के केस में अगर हम बात करें, बल्ब नहीं जलेगा। क्यों? Because no conduction of electricity, ठीक है। लेकिन अगर यही मैं बात करता हूं मेरे दोस्त हाइड्रोक्लोरिक एसिड की, हाइड्रोक्लोरिक एसिड की अगर मैं बात करता हूं इसका एक्वस सॉल्यूशन की, तो ये टूटता है H plus aqueous और Cl minus aqueous में। उसी प्रकार अगर दोस्त मैं बात करता हूं H2SO4 aqueous की, तो ये टूटता है twice of H plus aqueous and SO4 two minus aqueous के अंदर, ठीक है। तो यहां पर एक्चुअली में क्या है, ये जो आयंस हैं, ये जो आयंस हैं ये बिजली कंडक्शन में हेल्प करते हैं। These are basically free या आप कह सकते हो मोबाइल आयंस, और ये बेसिकली क्या जाते हैं आपके move to cathode and anode and conduct electricity, ठीक है। ये बेसिकली क्या करते हैं, आपके जो आयंस है ना, ये आयंस क्या करेंगे, अब ये कटायन जाएगा कैथोड पे जो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड है, अनायन जाएगा एनोड पे जो पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड है। अनायन पे नेगेटिव चार्ज इसलिए एनोड पे जाएगा, कटायन पे पॉजिटिव चार्ज इसलिए कैथोड पे जाएगा जो नेगेटिवली चार्ज है। और वहां पर क्या करते हैं ये लोग, कैथोड पे इलेक्ट्रॉन्स का गेन होता है, और कौन से इलेक्ट्रॉन का गेन होता है, जो यहां पर एनोड पे लूज होता है।
जिसको अभी हम क्लोर एल्कली प्रोसेस में भी जानेंगे कि एनोड पे इलेक्ट्रॉन लूज हुए, वो ट्रेवल करते हैं टुवर्ड्स द कैथोड, तो एक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बनता है, यानी आयंस बिजली को कंडक्ट करते हैं। समझ लीजिएगा। तो याद रखिएगा, याद रखिएगा, move to anode and cathode and conduct electricity. इसको थोड़ा ऊपर लिख देते हैं, ठीक है ना, move to cathode and anode and conducts electricity, ठीक है। तो जैसे हर चमकती चीज सोना नहीं होती, उसी प्रकार हर हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड एसिड नहीं होता। जैसे ग्लूकोज का जो बेसिक फॉर्मूला है वो क्या है, C six H twelve O six, ये फॉर्मूला है। उसी प्रकार अल्कोहल में अगर मैं स्पेसिफिक एक अल्कोहल ले लेता हूं, स्पेसिफिक एक अल्कोहल ले लेता हूं C S three C S two O H, तो इसमें भी हाइड्रोजन है। तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि हर हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड एसिडिक नहीं होता, ठीक है। तो we conclude that all hydrogen containing compounds are not acids and they don't ionize to produce H plus aqueous and aqueous solution of all acids conduct electricity. यानी यहां पे एसिड डिसोसिएट हो रहा है H plus aqueous and Cl minus aqueous, H two S O four dissociate हो रहा है, है ना, आयंस में टूट रहा है, ठीक है ना, और ये आयंस में टूट रहा है तो ये आयंस बिजली कंडक्ट करते हैं। तो आपको ये याद होना चाहिए कि एक्वस सॉल्यूशन सारे acids के बिजली कंडक्ट करेंगे, क्योंकि ये आयंस प्रोड्यूस करेंगे जो बिजली के कंडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। सिमिलरली जैसे acids करते हैं वैसे बेसिस डिसोसिएट होके OH माइनस आयंस, कौन से OH minus ions, that is hydroxide ions को देते हैं, एंड ये भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं एक्वस सॉल्यूशंस में। जैसे बेसिस इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं उसी प्रकार, जैसे acids कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, उसी प्रकार बेसिस यानी क्षार भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, just because of the presence of OH minus aqueous ions. ठीक है, समझ में आ गया? हाँ जी भैया, आइए आगे चलते हैं। अब मुझे बताइए कि अगर मुझे एक एसिड को डाइल्यूट करना है, डाइल्यूट करना है, डाइल्यूट का मतलब क्या है? पानी का अमाउंट बढ़ाना है, एसिड का अमाउंट घटाना है, ठीक है ना। तो मुझे ये करना चाहिए या मुझे ये करना चाहिए, एसिड टू वाटर या वाटर टू एसिड, दोनों में से क्या करना चाहिए? स्क्रीन को पॉज करिए एंड आंसर करिए, मैं आपको तब तक बताता हूं। एसिड टू वाटर या वाटर टू एसिड, तो ये आपका सही है, ये आपका बेसिकली गलत है। अब देखिएगा कैसे। सबसे पहले डाइल्यूशन का मतलब क्या है, डाइल्यूशन ऑफ एसिड का मतलब क्या है? इसका बेसिकली मतलब सिर्फ इतना है कि more amount of, more amount of water and less amount of acid.
यानी पानी की अमाउंट को हम बढ़ा रहे हैं और एसिड के अमाउंट को हम बेसिकली घटा रहे हैं, इससे डाइल्यूटेड एसिड कहते हैं। उसी प्रकार कंसंट्रेटेड एसिड की अगर मैं बात करूं तो कॉन्सेंट्रेटेड एसिड क्या होगा? Acid having more acid particles than diluted one. अगर आपके पास दो एसिड है, एक को आप डाइल्यूटेड एसिड कह रहे हो और एक को आप कंसंट्रेटेड कह रहे हो, आपस में रिलेटिव है, तो जिसको आप कंसंट्रेटेड कह रहे हो उसमें डाइल्यूटेड एसिड से ज्यादा पार्टिकल होंगे, डाइल्यूटेड एसिड से ज्यादा पार्टिकल होंगे एसिड के। सेम वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आपके पास है, एक को आपने डाइल्यूटेड का, एक को आपने कंसंट्रेटेड का, तो जो कंसंट्रेटेड है उसमें एसिड के पार्टिकल इस पर्टिकुलर डाइल्यूटेड वाले से ज्यादा है, इसे हम कहेंगे कॉन्सेंट्रेटेड एसिड। डाइल्यूटेड एसिड में क्या होता है, पानी ज्यादा होता है और एसिड के पार्टिकल्स कम होते हैं इसके कंपैरिजन में। ठीक है, समझ में आ गई बात? हाँ जी भैया। अब इसको करने का सही तरीका क्या है सुनील भैया, वो बताओ। देखो, मान लो तुमने वाटर को ऐड किया, वाटर टू एसिड अगर आपने किया, water is added to the acid, तो दो दिक्कतें आपको मिलेगी। सबसे पहला, density of water is less than the density of acid, तो एसिड नीचे रहने की कोशिश करेगा, पानी ऊपर रहने की कोशिश करेगा, है ना। Water will try to stay at top, water will try, will try to stay at top. जैसे ही रिएक्शन स्टार्ट होने वाली होगी तो पानी तो ऊपर रहने की कोशिश करेगा, डेंसिटी कम है। नाउ द इंट्रैक्शन, अब जैसे मान लो तुमने एसिड में सीधा पानी डाला तो इंट्रैक्शन जो है एसिड का पानी के साथ ये काफी ज्यादा एक्सोथर्मिक है, क्योंकि जैसे ही ये इंट्रैक्शन होता है तो एसिड का क्या होता है, डिसोसिएशन ऑफ एसिड होता है। Dissociation of acid happens when it interacts with water. अभी अपन ने पढ़ा था ना कि पानी के अंदर एसिड क्या है, टूटता है, H plus aqueous ions देता है और अनायन देता है रिस्पेक्टिवली। तो पानी के अंदर वो टूटना पसंद करता है, वो टूटता है मेरे दोस्त। तो यहां पर ये जो इंटरेक्शन है एक्सोथर्मिक है। क्यों एक्सोथर्मिक क्यों है? क्योंकि ये जो डिसोसिएशन हो रहा है एसिड का वो एक्सोथर्मिक है। Dissociation of acid happens when it interacts with water, और ये जो डिसोसिएशन है एसिड का ये हीट एनर्जी को जनरेट करता है। जैसे ही एसिड पानी के कांटेक्ट में आता है, मैंने आपको बोला वो डिसोसिएट होके H plus aqueous ions और साथ में अनायन देगा। अब ये डिसोसिएशन प्रोसेस एक्सोथर्मिक है, इसमें हीट निकलेगी।
तो मान लो मेरे दोस्त तुमने बीकर लिया, बीकर के अंदर तुमने क्या लिया, यहां पर एसिड लिया, और एसिड में जैसे ही तुमने पानी डाला तो पानी और एसिड जैसे ही कांटेक्ट में आएंगे डिसोसिएशन होगा एसिड का, जिससे काफी ज्यादा हीट निकलेगी और पानी ऊपर आने की कोशिश करने वाला है। हाँ, अब होगा क्या इससे, ये जो हीट जनरेट होगी, इस हीट से यहां पर दो चीजें होने वाली है, इस हीट से यहां पर दो चीजें होने वाली है। क्या होने वाली है देखना, ध्यान से सुनना। तो जैसे ही आपकी जो हीट है ये क्या करेगी, वाटर जो आपने ऐड किया है उसको फटाफट से वाटर वेपर में कन्वर्ट कर देगी। भाई आपने जैसे ही पानी को एसिड के अंदर डाला, भाई ये आपका क्या है, ये आपका बेसिकली क्या है, this is nothing but your acid. और जैसे ही आपने वाटर की ड्रॉपलेट को डाला, जैसे ही इनका इंटरेक्शन हुआ, एसिड डिसोसिएट करना स्टार्ट करेगा, एसिड आयंस में टूटना स्टार्ट करेगा, प्रोसेस एक्सोथर्मिक है, हीट निकलेगी, इस हीट से पानी वेपर बन जाएगा, और जैसे ही वेपर बन जाएगा तो वेपर बाहर उछलने की कोशिश करेगी on the interface, and interface ये होता है interface, and a mixture of acid and water splash out and cause burns. अब ये जैसे ही आपके टच में आया, इसके साथ डिसोसिएशन हुआ एसिड का, एक्सोथर्मिक था, हीट निकली, पानी वेपर बनेगा। समझ में आया? ये जैसे ही टच में आए, एसिड की डिसोसिएशन हुई, एक्सोथर्मिक है, काफी हीट निकलेगी, हीट निकलेगी तो पानी वेपर बनेगा, वेपर अपने साथ कुछ एसिड के पार्टिकल्स भी लेकर निकलेगी बाहर फटाफट, कुछ एसिड के पार्टिकल्स भी अपने साथ लेकर निकलेगी। अगर किसी का मुंह पे होगा तो जल जाएगा। दूसरा यहां पर दिक्कत क्या है, दूसरी यहां पर दिक्कत क्या है, एसिड हीट को होल्ड नहीं करता, डोंट होल्ड हीट। क्या करता है ये, इट ट्रांसफर्स टू ग्लास। ये हीट को होल्ड नहीं करता है मेरे दोस्त, ये सीधा इस हीट को एक पर्टिकुलर एरिया पे सिर्फ यहीं पर ट्रांसफर मार देगा। अब इस पर्टिकुलर एरिया पे हीट को ट्रांसफर मार दिया भाई ने। The beaker in which the dilution is carried out may also break due to excessive local heating. Excessive local heating का मतलब है इस पर्टिकुलर एरिया में हीट ट्रांसफर कर दी उसने, इतनी ज्यादा हीट है चटक जाएगा सीधा का सीधा बीकर। तो ये दो डिसएडवांटेजेस हैं, इसीलिए कभी भी आपको पानी को एसिड के अंदर ऐड नहीं करना है। इंस्टेड आपको उल्टा करना है, एसिड को पानी में डालना है। अब एसिड को पानी में डालने से क्या होगा, ये मान लीजिए अब आपका पानी है और ये मान लीजिए आपकी एसिड की बूंद है। तो आपको ये पता है कि एसिड की जो डेंसिटी है वो क्या है, पानी से ज्यादा है, ठीक है ना। सबसे पहला pointer, density of water is less than acid.
एसिड की ज्यादा है, तो एसिड नीचे जाने की कोशिश करेगा। अब नीचे जाने की कोशिश करेगा, नीचे जाने की कोशिश करेगा तो इसका फिर से डिसोसिएशन होगा, फिर से हीट निकलेगी, हाँ निकलेगी, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, अब जैसे ही मान लीजिए हीट निकलेगी, है ना, ठीक है ना, एसिड इन वाटर जैसे ही आएगा, ठीक है ना, तो ये, ये आपका तीसरा पॉइंटर है, दूसरा पॉइंटर ये रहा। तो यहां पर क्या होगा, डिसोसिएशन ऑफ एसिड होगा, और डिसोसिएशन ऑफ एसिड किसमें हो रहा है, आयंस में टूटेगा एसिड। तो ये प्रोसेस बेसिकली एक्सोथर्मिक है। अब एक्सोथर्मिक है तो मस्त बात क्या है, वाटर क्या करेगा इस हीट को, वाटर, वाटर क्या करेगा, <clears throat> water holds most of the heat and transfers less heat to glass. अब देखिए पानी की हीट होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी होती है, एसिड की तरह नहीं होती कि हीट जनरेट हुई और सीधा ग्लास पे पटक दी। हीट को होल्ड करने की कैपेसिटी पानी की अच्छी है, तो वो मोस्ट ऑफ द हीट को क्या कर देगा, वो मोस्ट ऑफ द हीट को होल्ड करके रखेगा और बहुत कम को वहां पर ट्रांसफर करेगा। तो सबसे पहला तो डेंसिटी ऑफ वाटर जो है एस, जो डेंसिटी ऑफ वाटर है less than that of acid है, तो एसिड नीचे गिरने की कोशिश करेगा, नीचे गिरने की कोशिश करेगा। हाँ, अब जैसे ही इंट्रोड्यूस होगा तो डिसोसिएशन ऑफ एसिड होगा इनटू आयंस, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, हीट निकलेगी, पानी हीट को होल्ड करके रखेगा, कम हीट को ट्रांसफर करेगा ग्लास पे। हाँ भैया, इतनी बेसिक बात समझ में आ गई? हाँ जी भैया समझ में आ गई, ठीक। फिर आपको क्या करना है, अब इससे ना तो ग्लास की एक्सेसिव लोकल हीटिंग होगी, और आपको क्या करना है तीसरा, to slow down the exothermic reaction, dilution of concentrated acid is always done by slowly adding the concentrated acid into a sufficient amount of water with gentle stirring. थोड़ा ऐड करो फिर घुमाओ, थोड़ा ऐड करो फिर घुमाओ, इस तरीके से हीट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होने लगेगी। ठीक है, हाँ जी भैया समझ में आ गई बात। अब इसमें ना तो एसिड ऐसे उछल के मुंह के ऊपर गिरने वाला है, है ना, बचे हुए रहेंगे, ना ही ग्लास टूटेगा ना ही मुंह पे कुछ गिरेगा। ठीक, हाँ जी भैया ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखिए, अब लास्ट केमिकल प्रॉपर्टीज की रिएक्शन क्या है, reaction of metals with bases. फटाफट से देख लेते हैं इसको, reactions of metals with bases. तो जैसे ही आपका मेटल एल्कली से, एल्कली का मतलब होता है water soluble bases, not all bases are soluble in water, सिर्फ कुछ बेसिस पानी में सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है ना, कुछ बेसिस पानी में सॉल्यूबल होते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने आपको बोला कॉपर ऑक्साइड, मैंने बोला मान लीजिए सोडियम ऑक्साइड, मैंने बोला मान लीजिए पोटेशियम ऑक्साइड। अब इसमें से कौन सा एल्कली और कौन सा बेस है?
ठीक है ना। तो देखिए ये एल्कली है, ये एल्कली है, बेस भी है, बेस भी है, ये सिर्फ बेस है क्योंकि ये पानी में सोल्यूबल भी है और बेसिक भी है। Alkalis are water soluble bases. Copper oxide is insoluble in water, है ना, copper oxide is insoluble in water but it is a basic substance. Potassium oxide is soluble in water, so it's an alkali, it is also a basic substance. तो जैसे ही आप मेटल की यहां पर एल्कली से रिएक्शन करवाते हैं, है ना, और वो एल्कली को आपने पानी में डिसॉल्व कर रखा है, आपने पानी लिया, उसमें मान लीजिए कास्टिक सोडा डाल दिया यानी NaOH डाल दिया, साथ में आपने मान लीजिए जिंक या फिर एल्यूमिनियम का फॉइल डाल दिया, तो आपको ये पर्टिकुलर सॉल्ट देखने के लिए मिलेगा एंड हाइड्रोजन गैस देखने के लिए मिलेगी। हाइड्रोजन को टेस्ट करना है तो it burns with a squeaky pop, it burns with a squeaky pop. ठीक, हाँ जी भैया। अब आप कहोगे सुनील भैया एनसीईआरटी में तो डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं, ये भी जिंकेट और एल्यूमिनेट ही है, सोडियम जिंकेट सोडियम एल्यूमिनेट ही है। तो यहां पे मैंने रीजन भी लिखा है, the chemical reactions in the above cases will form a mixture of different zincate and aluminate anions and not all metals and not all metals react with bases to show such reactions. Actually zincate और एल्यूमिनेट के काफी सारे अनायंस होते हैं, इसीलिए आपको अलग-अलग प्रकार के फॉर्मूले देखने के लिए मिलते हैं। NaLO2, Na2ZnO2, है ना, वो भी सही है, ये भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। एक और इंपॉर्टेंट बात यहां पर क्या है, सारे मेटल्स यहां पर इनसे रिएक्ट करके, बेसिस से रिएक्ट करके सॉल्ट और हाइड्रोजन नहीं देते, ओनली एम्फोटेरिक मेटल्स रिएक्ट। आपके कोर्स के हिसाब से एम्फोटेरिक मेटल्स बता देता हूं, only amphoteric metals react with alkali to give salt and hydrogen gas. इसका मतलब ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों बेसिकली क्या हो गए, ये एम्फोटेरिक मेटल्स हो गए। कौन से metals? Amphoteric metals. Amphoteric metal का मतलब हुआ जो एसिड से रिएक्ट करके सॉल्ट एंड हाइड्रोजन बनाए और बेस से रिएक्ट करके भी सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस बनाए, इसे एम्फोटेरिक कहते हैं। तो ये बेसिकली एसिड के साथ रिएक्ट करके भी सॉल्ट एंड हाइड्रोजन बना रहे थे, बेस के साथ रिएक्ट करके भी सॉल्ट एंड हाइड्रोजन बना देंगे। क्या बात है, ठीक है। उसी प्रकार reaction of non metallic oxides with bases. देखिए मान लीजिए आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड और SO3 है। अब कार्बन डाइऑक्साइड वाली रिएक्शन आपको थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई थी, याद कीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड और calcium hydroxide will give CaCO3 plus water, है ना। तो भाई हमें ये पता है कि मेटल के ऑक्साइड्स और मेटल के हाइड्रोक्साइड्स एंड अमोनियम हाइड्रोक्साइड, कुछ मेटल के ऑक्साइड्स, कुछ मेटल के हाइड्रोक्साइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड बेसिक होते हैं नेचर में, ये बेसिक है। बाकी बचे हुए मेटल के ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स एम्फोटेरिक होते हैं। एम्फोटेरिक मेटल्स कौन कौन से हैं, एम्फोटेरिक मेटल्स कौन कौन से हैं और उनके ऑक्साइड्स कौन कौन से हैं? S A B P Z, ये बेसिकली कौन है? एम्फोटेरिक मेटल्स हैं।
तो इनके जो मेरे दोस्त ऑक्साइड्स होते हैं, इनके जो ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स होते हैं वो बेसिकली एम्फोटेरिक होते हैं। उसी प्रकार नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं, जैसे ये कार्बन डाइऑक्साइड है ना, और आपका सल्फर ट्राइऑक्साइड, ये क्या कर रहे हैं ध्यान से आप देखिए, यहां पे ये बेसिक सब्सटेंस से इंटरेक्ट करके सॉल्ट और वाटर बना रहे हैं, यानी एक तरीके से ये एसिड की तरह बिहेव कर रहे हैं। तो acid plus base will give salt plus water. कौन सी टाइप की रिएक्शन हो गई? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गई। कौन सी रिएक्शन है? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। इंपॉर्टेंट बात एक और नोट करना, नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं, नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं वो बेसिकली आपके न्यूट्रल भी हो सकते हैं और वो आपके एसिडिक भी हो सकते हैं। जैसे एसिडिक कौन-कौन होगा? कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, एटसेट्रा। न्यूट्रल कौन है? कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड हो गया, वाटर हो गया, एटसेट्रा। ये न्यूट्रल होते हैं नेचर में, ये एसिडिक होते हैं नेचर में। नॉन मेटल के ऑक्साइड्स हैं, ये न्यूट्रल है, ये एसिडिक है, ये एसिडिक नॉन मेटेलिक ऑक्साइड। तो acid plus base will give salt plus water. I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ रहा है, ठीक है ना। ऐसे sulphur trioxide with NaOH will give sodium sulphate, है ना, plus H2O। I hope this is clear to each and every one of you. I hope this is clear to each and every one of you, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं फटाफट से। तो बस यहां तक अगर समझ में आ गया तो बढ़िया से आए भैया के साथ प्यार प्यार लगा देना मस्त एकदम कि भैया यहां तक समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। आगे चलते हैं। Now acidity and alkalinity in terms of pH. Alkalinity का मतलब बेसिक नेचर, बेसिक नेचर। इसको पीएच के टर्म्स में अगर एक्सप्रेस करें तो उसकी चर्चा हम करने वाले हैं। बहुत छोटा सा टॉपिक है, जल्दी से निपटा लेंगे इसको। तो सोरेनसन एक डेनिश केमिस्ट थे जिन्होंने 1909 में, सोरेनसन एक डेनिश केमिस्ट थे जिन्होंने 1909 में एक तरीका अपन को बताया जिससे कि अपन हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन को एक्सप्रेस कर सकते हैं एक सॉल्यूशन की। उस तरीके को उन्होंने बोला पीएच, जहां पर पी क्या है, ये पीएच का मतलब है पावर ऑफ हाइड्रोजन। क्या है कि भाई एक सॉल्यूशन की हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए उन्होंने एक तरीका दिया pH. pH stands for power of hydrogen, ठीक है ना, where P represents the German word for power that is potence. ये जर्मन वर्ड को रिप्रेजेंट करता है, that means potence.
And H is the elemental symbol of hydrogen. ठीक है, P represents the German word for power that is potence and H is the elemental symbol of hydrogen. क्या बात है। अब देखिए 25 डिग्री सेल्सियस, इसका मतलब होता है कि एट रूम टेम्परेचर हम क्या ऑब्जर्व करते हैं। तो at room temperature the solutions may have the pH range from 0 to 14। 25 degree Celsius पे 0 टू 14 डिफाइन है, इसके ऊपर नीचे हो सकती है टेम्परेचर चेंज करोगे तो। रूम टेम्परेचर पे 25 डिग्री सेल्सियस पे 0 टू 14 है और डिफरेंट सॉल्यूशंस के लिए डिफरेंट पीएच वैल्यू है। जैसे मान लीजिए न्यूट्रल सोल्यूशन है तो पीएच वैल्यू जो है वो 7 है, एसिडिक सॉल्यूशंस के लिए पीएच वैल्यू 7 से कम है और बेसिक सॉल्यूशंस के लिए पीएच वैल्यू 7 से ज्यादा है। ठीक है, यहां पर क्या होता है, H plus ion का जो कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक है ना, यहां पर जो है आपका H plus aqueous ion का जो कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक है ना, that is equal to OH minus aqueous ion. यानी एक सोल्यूशन में जितने H plus aqueous ion होंगे उतने ही OH माइनस एक्वस आयन होंगे। ये कौन जनरेट करता है? ये जनरेट करता है बेसिस। हमारे कोर्स में अभी यही बेस है जो OH माइनस एक्वस आयन जनरेट करते हैं, है ना, हमारे कोर्स में यही है। तो H plus aqueous ion की जितनी कंसंट्रेशन है उतने OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन है, मतलब जितना एसिडिक कैरेक्टर है उतना ही बेसिक कैरेक्टर है, इसका मतलब न्यूट्रल हो गया। लेकिन अगर एसिडिक की बात करें तो यहां पर अब H plus aqueous ion का जो कंसंट्रेशन है वो ज्यादा होगा OH माइनस एक्वस आयन कॉन्सेंट्रेशन के, तो एसिडिक कैरेक्टर। उसी प्रकार अगर पीएच 7 से ज्यादा है तो H plus aqueous ion की कॉन्सेंट्रेशन जो है that is less than OH minus aqueous ion concentration. यानी जो बेसिक कैरेक्टर के लिए आयन रिस्पॉन्सिबल है वो ज्यादा है एसिडिक कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल आयन से, तो ये बेसिक सोल्यूशन हो जाएगा। अब H plus aqueous is responsible for the acidic character, अगर वो ज्यादा है OH माइनस एक्वस आयन के तो एसिडिक सोल्यूशन हो जाएगा और पीएच का जो वैल्यू है वो 7 से कम होगा, इस केस में 7 से ज्यादा होगा, इस केस में 7 के बराबर होगा। समझ में आ गया? हाँ जी भैया, तो यही चीज यहां पर लिखी है। If the pH value decreases, the H plus ion concentration increases and hence the acidic character increases. If the pH value is less than 7, तो H plus ion की concentration बढ़ेगी, एसिडिक कैरेक्टर बढ़ेगा, ठीक है ना। और अगर pH की वैल्यू 7 से ज्यादा है तो H plus ion की concentration घटेगी या फिर OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन बढ़ेगी and hence the basic character increases. यानी 7 पे दोनों की कंसंट्रेशन बराबर है, सात से ज्यादा पे OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन बढ़ेगी, H plus ion की OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन बढ़ेगी, H plus ion की कंसंट्रेशन घटेगी। सात से कम पे जाएंगे तो H plus ion की कंसंट्रेशन बढ़ेगी एंड OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन घटेगी। ठीक है, हाँ जी भैया। चलिए अब आता है एक इंडिकेटर जिसका नाम है यूनिवर्सल इंडिकेटर। ये हमारी क्या मदद करता है, देखिए हमारे जो लिटमस है, कलर चेंजिंग इंडिकेटर्स है, लिटमस या बेसिकली मिथाइल ऑरेंज एटसेट्रा, ये इनके साथ क्या दिक्कत है, only tell, only tell that a substance is acid और बेस। ये सिर्फ इतना बताते हैं कि एसिड और बेस है, डोंट टेल द स्ट्रेंथ। क्या ये आपको स्ट्रेंथ बताते हैं कि कितना स्ट्रॉन्ग एसिड है या कितना वीक एसिड है, या कितना स्ट्रॉन्ग बेस है कितना वीक बेस है, वो तो नहीं बताते। जैसे अगर कलर लाल हो गया तो एसिड है, कलर नीला हो गया तो बेस है। कितना स्ट्रॉन्ग एसिड है कितना वीक एसिड है ये नहीं बताते, है ना। हाँ, तो ये आपको बताता है यूनिवर्सल इंडिकेटर। अब यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या है? The pH of a solution can be measured using a universal indicator, which is a mixture of thymol blue, phenolphthalein and different indicators. अब ये अलग-अलग कलर शो करता है अलग-अलग H plus ion concentration के ऊपर, ठीक है, अलग-अलग कलर शो करेगा। जैसे मान लीजिए हम विबग्योर वाले पैटर्न पे चले तो वॉयलेट और इंडिगो को हटाइए, अब आप पकड़िए ब्लू। तो सबसे पहले अगर इसने ब्लू कलर दिया है, बिल्कुल डार्क ब्लू, यानी स्ट्रांगली बेसिक सब्सटेंस है, पीएच वैल्यू 14 पे है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन। अब अगर बिल्कुल सात पे आ जाए तो हमारे पास आ जाता है बीच में ग्रीन, ग्रीन, ब्लू, ग्रीन, फिर आता है येलो, ऑरेंज और रेड, येलो, ऑरेंज और रेड। एकदम एक्सट्रीमली रेड हो रहा है। अगर एक्सट्रीमली रेड हो रहा है इसका मतलब क्या है, काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिडिक सब्सटेंस है, ठीक है ना, समझ रहे हैं आप। रेड हो रहा है, काफी ज्यादा रेड हो रहा है तो स्ट्रांगली एसिडिक है। तो ये स्ट्रांगली एसिडिक, फिर ये थोड़ा वीकली एसिडिक, फिर लेस एसिडिक, न्यूट्रल, फिर उसके बाद weakly basic and then strongly basic. यहां पर ये रेंज भी अगर आप देख सकते हो तो ये बेसिकली क्या है, ग्रीनिश ब्लू है, ग्रीनिश ब्लू। तो ब्लू मतलब काफी ज्यादा स्ट्रॉन्गर बेस। अब जैसे जैसे हम इधर आते जा रहे हैं तो लाइटर ब्लू, फिर ग्रीनिश ब्लू, फिर बेसिकली आपके पास ग्रीन, फिर बेसिकली यहां पर आपके पास क्या हो जाएगा, येलोइश ग्रीन, फिर येलोइश ग्रीन के बाद बेसिकली क्या आ जाएगा, येलो आ जाएगा, येलो के बाद ऑरेंज, ऑरेंज के बाद बेसिकली रेड आ जाएगा। तो इस प्रकार से जैसे जैसे हम मूव करेंगे अलग-अलग कलर रेंजेस हमें अलग-अलग नेचर को बताने वाली है। जो कि सात है वो आपका न्यूट्रल है, इस तरफ एसिडिक कैरेक्टर बढ़ेगा, इस तरफ बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा, इस तरफ एसिडिक कैरेक्टर बढ़ेगा, इस तरफ बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा, याद रखिएगा, ठीक है ना, ठीक है।
ठीक है, इसमें जो milk of magnesia that is nothing but magnesium hydroxide, it is nothing but milk of magnesia. ठीक है, हाँ जी भैया, चलिए आगे चलते हैं फटाफट से। Generally, a paper strip impregnated in the universal indicator is used for measuring the pH of the solution. This paper strip is known as pH paper. तो जैसे बेसिकली हम लोग रेड लिटमस सोल्यूशन और ब्लू लिटमस सॉल्यूशंस में पेपर स्ट्रिप्स को डुबा के और फिर सुखा के यूज करते हैं, उसी प्रकार यूनिवर्सल इंडिकेटर में पेपर स्ट्रिप्स को डुबा के ऐसे सुखाया जाता है और फिर उसको एस पीएच पेपर यूज किया जाता है। ठीक है, क्लियर है? हाँ जी भैया, चलो बेस्ट है, बहुत बढ़िया। Now importance of pH in everyday life. अब ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है आज की क्लास का कि पीएच की इंपॉर्टेंस क्या है हमारी डेली लाइफ के अंदर। ये भी काफी इजी और आसान सा टॉपिक है जिसे अभी हम जल्दी से खत्म कर देंगे। हाँ भाई, तो क्या है पीएच की इंपॉर्टेंस हमारी डेली जिंदगी के अंदर, इससे रिलेटेड कुछ टॉपिक्स हैं, आइए फटाफट से उनको खत्म करते हैं। ठीक है, तो सपोज आपको हनी बी ने या बेसिकली आंट ने यानी चींटी ने डंक मार दिया या मान लीजिए काट लिया, तो आपने देखा होगा आपको काफी ज्यादा पेन होता है, काफी ज्यादा इरिटेशन होने लग जाती है। इसके पीछे का कारण क्या है? Because aunt या फिर जो बी स्टिंग है उसमें से फॉर्मिक एसिड या मिथेनोइक एसिड हमारी बॉडी में इंजेक्ट हो जाता है और जिस वजह से मेरे दोस्त आपको बहुत ज्यादा पेन और इरिटेशन होती है। ये एनसीईआरटी कंसेप्ट है, इसके अलावा और भी रीजन है, हिस्टामाइन का रीजन भी है जो किताब में नहीं है मेंशन, पर ठीक है। अब इसका सोल्यूशन क्या है कि भाई एसिडिक सब्सटेंस अगर डाल दिया और हमें अगर जलन हो रही है, हम नाच रहे कूद रहे हैं, तो सिंपल सी बात है बेसिक सब्सटेंस लगा लेते हैं। क्या है? बेसिक सब्सटेंस लगा लेते हैं। So to nullify its effect and to provide relief, a solution of mild basic substance like baking soda should be applied. ठीक है, बेकिंग सोडा लगा लीजिए, सही हो जाएंगे। अब एक मस्त चीज आपको बताता हूं, हनी बी ने मान लीजिए आपको डंक मारा, डंक मारा तो वो एक ही बार मार सकती है, क्योंकि डंक मारते ही उसका डंक और साथ में पूरा एब्डोमेन वगैरह सब वहीं रह जाता है। तो उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है भैया, तुमने हमको मारा डंक, उसके बाद टा टा ना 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 ना, एक ही बार डंक मार सकती है, परमात्मा ने बनाया ही ऐसे है। समझ में आ गई बात? हाँ जी भैया, क्या बात। अब देखिए, now leaves of nettle plants, ये बेसिकली आपका नेटल प्लांट है। अब अगर आज की आप लीव्स को देखते हैं मेरे दोस्त, तो आपको यहां दिखता है ऐसे ये तीखे तीखे, ये देखिए स्टिंगिंग हेयर है, है ना, have stinging hair that injects formic acid when touched accidentally. तो ये भी आपकी बॉडी में फॉर्मिक या बेसिकली आप कह सकते हैं मीथेनोइक एसिड को आपकी बॉडी में इंजेक्ट करा देता है एंड इसकी वजह से काफी ज्यादा पेन और दर्द होता है मेरे दोस्त।
तो फिर इसके लिए ट्रेडिशनल रेमेडी जो नेचर ने ही प्रोवाइड करी है, a traditional remedy is rubbing the area with the leaf of dock plant that grows in the vicinity of the nettle plant. इसके ही जस्ट पास में ये डॉक प्लांट उगता है, इसकी पत्तियों को ले और उस पर्टिकुलर एरिया पर घिस दे मेरे दोस्त, आपको इससे आराम मिलेगा, राहत मिलेगी। ठीक है, हाँ जी भैया, आगे चलेंगे। अब देखिए टूथ डीके यानी दांत कैसे खराब होते हैं। तो हमारा जो टूथ इनेमल है, अगर मान लीजिए ये आपके दांत का एक स्ट्रक्चर मैं बनाता हूं, ये आपका दांत है, तो इस दांत की जो सबसे आउटर मोस्ट लेयरिंग है, यानी जो सबसे हार्डेस्ट लेयरिंग है, ये बेसिकली क्या है, ये आपका टूथ इनेमल है, सबसे हार्डेस्ट आप कह सकते हैं पार्ट आपकी ह्यूमन बॉडी का। तो दांत की सबसे आउटर मोस्ट कवरिंग है टूथ इनेमल। ये एक्चुअली क्या होता है, ये होता है calcium hydroxy apatite, which is a crystalline form of calcium phosphate. Calcium hydroxy apatite होता है ये, है ना। और ये किसका फॉर्म है, कैल्शियम फॉस्फेट का एक फॉर्म है। एंड ये जो चीज है आपकी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है आपकी ह्यूमन बॉडी का। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये कि हार्डेस्ट सब्सटेंस तो है आपकी ह्यूमन बॉडी का, हार्डेस्ट सब्सटेंस तो है, साथ ही साथ ये ऐसा टिश्यू है that doesn't regrow, it doesn't regrow, ठीक है ना। ये एक ऐसा टिश्यू है, it doesn't regrow, ये एक ऐसा टिश्यू है मेरे दोस्त जो रीग्रो नहीं करता है, एक बार टूट गया खत्म, रीग्रो नहीं करेगा, ठीक है। अब ये आपकी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है। पानी में दोस्त ये इनसॉल्युबल है, वरना अगर आप मान लीजिए पानी पी रहे हैं और दांत की आउटर कवरिंग घुल के चली गई, ऐसा तो नहीं है, इनसॉल्युबल है। बट ये कोरोड हो जाता है यानी खराब हो जाता है जैसे ही आपके दांत का पीएच साढ़े पांच हो जाता है या उससे नीचे चला जाएगा, यानी मॉडरेटली एसिडिक होने लगेगा, तो आपके दांत खराब होने लगेंगे। इसको टूथ डीके, टूथ कैविटी या डीमिनरलाइजेशन हम लोग कहते हैं। अब एक्चुअली इसमें होता क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। अच्छा देखिए, इसका फॉर्मूला काफी ज्यादा डिफिकल्ट है, मैं लिखूंगा तब भी आपको आधी ज्यादा चीजें उसमें समझ में नहीं आएगी। Thrice of C A three P O four whole twice dot C O H whole twice, ये इसका फॉर्मूला है जो अभी आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। हाँ, अब होता क्या है मेरे दोस्त कि आपका tooth enamel calcium hydroxy apatite से बना हुआ है, जो हार्डेस्ट सब्सटेंस है ह्यूमन बॉडी का, it doesn't regrow, पानी में इनसॉल्युबल है, लेकिन खराब हो जाता है जब मुंह का जो पीएच है साढ़े पांच से कम हो जाता है, यानी एसिडिक हो जाता है। होता कैसे है, आपके दांत में जो बैक्टीरिया है वो बढ़िया से एक डेंटल कॉलोनी बना के रहते हैं, जैसे हमारे हम कॉलोनी में रहते हैं ऐसे डेंटल कॉलोनी बना के रहते हैं जिसे प्लेक कहते हैं। अब ये भाई साहब करते क्या है, आपके मुंह में जो लेफ्ट ओवर शुगर रह जाती है, मतलब आप खाते तो लोग कहते हैं ना ब्रश कर लो या कुल्ला कर लो, अगर आप वो नहीं करोगे तो मेरे दोस्त ये जो मुंह में प्रेजेंट बैक्टीरिया है ये इसको खाएंगे, ये खुद खाएंगे, ये बड़े होंगे, रिप्रोड्यूस करेंगे, एंड फाइनली जहां पे खाया उसी थाली के अंदर ही समझ गए ना, वहीं पे ही कर देंगे पॉटी। अब होगा क्या दोस्त, ये एसिडिक है नेचर में, यानी इनका जो वेस्ट है वो एसिडिक है और वो तुम्हारे मुंह में इन्होंने कर दिया है। अब इससे क्या होगा, ये तुम्हारा जो कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट है खराब होगा। डीमिनरलाइजेशन इसको कहते हैं प्रोसेस को। एक्चुअली कहा जाए तो डीमिनरलाइजेशन प्रोसेस होता है किसका, इसका। यानी ये कैल्शियम और फॉस्फेट के आयंस अलग-अलग होने लगते हैं। कैल्शियम एंड फॉस्फेट के जो आयंस हैं वो सेपरेट होने लगते हैं, सेपरेट होने लगते हैं, सेपरेट, ठीक है ना। क्या होने लगते हैं, सेपरेट होने लगते हैं, क्योंकि ये बना किससे है, कैल्शियम और फॉस्फेट के आयन से बना है, वो अलग-अलग होने लगते हैं एसिडिक मीडियम की वजह से। समझ गए, समझ गए। अब जब तुम ये सुन रहे होगे तुमको लगा उल्टी उल्टी मुंह में एसिडिक पोटी, ये गंदी बात है, ये एसिडिक एक्सक्रीटा कैसे भैया, ऐसे ही होता है भैया, ये रियलिटी है। ओके, तो फिर क्या करें, कुछ नहीं, ब्रश करो। The best way to prevent the tooth decay is to clean the teeth with a basic substance like toothpaste that neutralizes the effect of acid produced in the mouth. Sunil भाई ये तो आर्टिफिशियल और भगवान ने कोई नेचुरल तरीका नहीं दिया। नेचुरल तरीका क्या है, नेचुरल वे क्या है, नेचुरल वे ऑफ न्यूट्रलाइजेशन भी बता देता हूं। Natural way of neutralisation actually में क्या है मेरे दोस्त, आपके मुंह में एक सलाइवा नाम की चीज है, थलाइवा नहीं बोला, सलाइवा बोला, सलाइवा। ये क्या है, एल्कलाइन है, alkaline and neutralises the acid. इसीलिए साढ़े पांच से कम होता है तो ये हार मान लेता है, लेकिन उससे पहले आपके मुंह में जो थूक है, जो सलाइवा है, वो इसको न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करता है। ये नेचुरल मैकेनिज्म है। अगर आपके अपने मुंह के अंदर सलाइवा बढ़ाना है तो शुगरलेस च्युइंगम आप खाना स्टार्ट कीजिए। शुगरलेस च्युइंगम आप खाना स्टार्ट करो। ये क्या करेगा, increases amount of saliva in mouth. ये आपके मुंह में सलाइवा को बढ़ा देगा, यानी मुंह के अंदर जितना सलाइवा है वो और बढ़ने लगेगा because of the eating of sugarless chewing gum. तो ये सलाइवा जितना बढ़ेगा उतना एल्कलाइन मीडियम बढ़ेगा, और मतलब जितना ज्यादा सलाइवा होगा उतना ज्यादा न्यूट्रलाइजेशन होगा। तो इसीलिए साढ़े पांच के नीचे तक वो हार मान लेता है, उससे पहले तक तो वो मैनेज कर रहा है, लेकिन अगर उसके नीचे चला गया तो फिर खराब हो जाएंगे। और वो एक जनरल वैल्यू है, हर इंसान टू इंसान, हर इंसान के दांत की कंडीशन अलग है, तो ये कंडीशंस अलग-अलग हो सकती हैं। ठीक है, हाँ जी भैया। चलो अब अगला, ड्यू टू ओवर ईटिंग, यानी अगर आपने बहुत ज्यादा खा लिया, या बेसिकली आपने बहुत ज्यादा तीखा खाना खा लिया, या बेसिकली आपने ऐसा कर लिया कि काफी ज्यादा कैफीनेटेड ड्रिंक्स को आपने कंज्यूम कर लिया। कौन सी ड्रिंक्स? कैफीनेटेड ड्रिंक्स को आपने कंज्यूम कर लिया। Caffeinated drinks like tea, कॉफी, अगर आपने इनको काफी ज्यादा कंज्यूम कर लिया है तो मेरे दोस्त स्टोमक जो है, the stomach produces more amount of hydrochloric acid than required. तो आपका जो स्टोमक है वो ज्यादा हाइड्रोक्लोरिक एसिड को प्रोड्यूस करेगा जितना रिक्वायर्ड है। Now this results in the pain and irritation in the lower chest area and this condition is known as acidity या एसिड रिफ्लक्स। आपका जो ईसोफेगस है उसके अंदर ये एसिड ऊपर की तरफ ट्रेवल करने लगेगा, जिस वजह से हमें क्या होता है, जलन होने लग जाती है, है ना, चेस्ट के नीचे वाले एरिया में जलन होने लग जाती है, है ना, बर्निंग सेंसेशन फील होता है, ठीक है ना, बर्निंग सेंसेशन फील होता है, इरिटेशन होने लगती है, दर्द होने लगता है। इस कंडीशन को एसिडिटी या एसिड रिफ्लक्स कहते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखिए, it can be cured by taking antacids like milk of magnesia, that is magnesium hydroxide, which neutralizes the excess acid. और आप ठंडा दूध भी ले सकते हैं, ठंडा दूध आपका एल्कलाइन होता है, ये आपके एसिड के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करता है। इंपॉर्टेंट बात, हाइड्रोक्लोरिक एसिड किसका पार्ट है? गैस्ट्रिक जूस का पार्ट है। गैस्ट्रिक जूस में हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपका पेप्सिन और म्यूकस होता है, है ना। गैस्ट्रिक जूस के अंदर क्या-क्या होता है? तो एक गैस्ट्रिक जूस ज्यादा रिलीज कर देता है। गैस्ट्रिक जूस में क्या होता है? एचसीएल होता है, पेप्सिन होता है एंड म्यूकस होता है। इस म्यूकस की वजह से ही आपके जो पेट है वो बचा रहता है, जलता नहीं है, वरना एसिड तो काफी ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्मेट में है वहां पे, है ना। हाँ जी भैया, चलिए अब लास्ट है अम्ल वर्षा, that is basically known as acid rain. इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन। तो अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन क्या होती है? जब आपके एटमॉस्फेरिक पॉल्यूटेंट्स लाइक आपका सल्फर डाइऑक्साइड या आपका nitrogen dioxide that is basically NO2 या carbon dioxide that is basically CO2, ये रेन वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं, तो ये acids बनाते हैं just like sulphuric acid, nitric acid and carbonic acid, जिस वजह से pH of the rain water 5.6 से नीचे आ जाता है और इसे हम अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन कहते हैं। देखिए नॉर्मली अगर आप देखें, नॉर्मली अगर आप देखें तो एयर में oxide of carbon that is carbon dioxide तो अवेलेबल है, तो रेन वाटर हमेशा एसिडिक होती है। Rain water is always acidic. मैं आपको बताता हूं कैसे। भाई कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, है ना, इसको जब पानी मिलता है मेरे दोस्त तो कार्बोनिक एसिड बना देती है। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड तो हमेशा एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है, मतलब कार्बोनिक एसिड तो हमेशा रहता है, लेकिन उनको इंटेंसिफाई कौन करता है? Always available, always available, Always available everywhere, हर जगह। सुनील भैया नेचुरली NO2 और SO2 available नहीं होते क्या? वो भी नेचुरली अवेलेबल होते हैं, ऐसा नहीं है, बट ये तो हर जगह ही अवेलेबल है। अब SO2 कहाँ अवेलेबल है? जहां पे वॉल्केनिक इरप्शंस होते हैं वहां SO2 gas निकलती है, पानी से मिलेगी रेन वाटर हो जाए, एसिडिक रेन हो जाएगी, रेन वाटर से मिलेगी एसिडिक रेन हो जाएगी, है ना। लेकिन वो तो हर जगह अवेलेबल नहीं है ना, ये तो हर जगह अवेलेबल है, always available in rain water, ठीक है ना, ऑलवेज अवेलेबल, या आप कह सकते हैं प्रेजेंट इन रेन वाटर। अब मेजर जो है यहां पर कंट्रीब्यूशन किसको दिया जाता है? NO2 और SO2 को। ये SO2 जो है ये पानी में डिसॉल्व होके बनाती है सल्फ्यूरस एसिड। कौन सा एसिड? सल्फ्यूरस एसिड, जिसका फर्दर ऑक्सीडेशन होता है और वो बना लेता है basically H2SO4 aqueous, that is sulphuric acid का निर्माण कर लेता है। SO2 gas पानी में डिसॉल्व होकर सल्फ्यूरस एसिड बनाती है, जो फर्दर ऑक्सीडेशन पे सल्फ्यूरिक एसिड बना लेता है। उसी प्रकार नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है वो बेसिकली पानी में डिसॉल्व होकर दो acids का निर्माण करता है, HNO2 aqueous and HNO3 aqueous. ठीक है, अब यहां पर दो नाइट्रोजन है तो दो नाइट्रोजन, दो दूनी चार, चार और एक पांच, तीन और दो पांच, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन बैलेंस्ड है। अब देखिए ये दो acids का निर्माण करती है, नाइट्रस और नाइट्रिक एसिड, नाइट्रस एसिड और नाइट्रिक एसिड। आप समझ रहे हो ना, ये atmospheric pollutants like carbon dioxide, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, ये रेन वाटर यानी जो आपका बारिश का पानी है उससे मिलकर एसिड का निर्माण करते हैं। नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स एसिड बना रहे हैं, नॉन मेटल का ऑक्साइड एसिड बना रहे हैं, इसीलिए हम कहते हैं नॉन मेटल के ऑक्साइड्स एसिडिक होते हैं नेचर में। मजे की बात आपको बता देता हूं, ये भी फर्दर ऑक्सीडाइज होकर सिर्फ और सिर्फ नाइट्रिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, तो फाइनली आपको क्या मिलता है? ओनली नाइट्रिक एसिड मिलता है। तो you have nitric acid and you have sulphuric acid, है ना। अब ये तो हमेशा अवेलेबल है रेन वाटर में, लेकिन रेन वाटर को ज्यादा एसिडिक कौन बनाता है? ये बनाते हैं। तो majorly responsible, majorly responsible for the acidic nature, majorly responsible for the acidic nature of acid rain या अम्ल वर्षा। तो जैसे ही इसका पीएच 5.6 से नीचे चला जाएगा, हम इसको बोलेंगे कि भाई तू एसिड रेन है। क्या है? एसिड रेन है। अब एसिड रेन से दिक्कत क्या है? It makes the survival of aquatic life difficult by lowering the pH of the river water. जैसे ही हर चीज के जीने का एक स्पेसिफिक पीएच है, ये बेसिकली करेगा उस पीएच रेंज को डिस्टर्ब कर देगा। उस वजह से एक्वेटिक लाइफ यानी पानी में जो ऑर्गेनिज्म जिंदा है या आपके प्लांट्स है, सॉइल है, इन सबको डैमेज कर देता है। ये सबके एक स्पेसिफिक पीएच रेंज है जिसपे काम करेंगे, उसको डिस्टर्ब कर देता है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है ये बात? I hope सबको ये बात अच्छी तरीके से हमारी क्लियर है। I hope this is understood to each and every one of you. तो चलिए बस चलते हैं अब आगे। नाउ अब ये कुछ acids हैं, इन्हें बेसिकली हम कहते हैं ऑर्गेनिक acids, ऑर्गेनिक acids, ठीक है ना। ऑर्गेनिक acids वो acids होते हैं जो आपको बेसिकली प्लांट्स एंड एनिमल्स से मिलते हैं। अब इसमें एक स्पेशल कंडीशन है जो मैं आपको अभी नहीं बता रहा क्योंकि वो आपके रिवीजन के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें ऐसी बहुत सारी बातें जो मैं रिवीजन में आपको नहीं बता रहा हूं, जो आपके एग्जाम रिलेवेंट नहीं है। तो ये आपको प्लांट्स एंड एनिमल्स से मिलती है। उसी प्रकार इनऑर्गेनिक या आपके मिनरल acids होते हैं, ये बेसिकली आपको रॉक्स एंड मिनरल से मिलते हैं। समझ में आ गया? तो organic acids plants and animals, inorganic and mineral acids rocks and minerals. तो ये सोर्स ऑफ एसिड है, सोर्स ऑफ एसिड, ठीक है। हाँ जी भैया, सोर्स के बेसिस पे ऑर्गेनिक या बेसिकली इनऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक का मतलब जो प्लांट्स और एनिमल्स से मिले, इनऑर्गेनिक या मिनरल acids का मतलब जो रॉक्स एंड मिनरल से मिले। अब देखिए इनके एग्जांपल देखते हैं। सिट्रस फ्रूट्स, सिट्रस फ्रूट्स कौन कौन से होते हैं? लेमन, ऑरेंज, ये बेसिकली आपके सिट्रस फ्रूट्स हैं। इनके अंदर एक एसिड और होता है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी बताया था, विटामिन सी, जिसे हम कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक। और दूसरा एसिड होता है सिट्रिक एसिड। ऐसे ही इमली के अंदर मेजरली टार्ट्रिक एसिड होता है, अदर acids भी होते हैं लेकिन मेजरली टार्ट्रिक एसिड है। टोमेटो में मेजरली ऑक्सैलिक एसिड है। विनेगर में, विनेगर क्या diluted form of acetic acid है। नेटल स्टिंग में क्या होता है? फॉर्मिक एसिड होता है। एप्पल में मैलिक एसिड होता है। आंट स्टिंग में फॉर्मिक एसिड होता है। कर्ड में लैक्टिक एसिड होता है, ठीक है ना। हाँ जी भैया। अब उसी प्रकार अगर इनऑर्गेनिक एसिड्स या मिनरल acids की हम बात करें तो हमारे पास कौन कौन से हैं? जैसे मान लीजिए मैंने बोला आपको H two S O four, ठीक है, मैंने मान लीजिए आपको बोला बेसिकली एच एन ओ थ्री, मैंने मान लीजिए आपको बोला एच सी एल, तो ये मेरे दोस्त क्या है? इनऑर्गेनिक या फिर मिनरल acids है which are obtained from rocks and minerals, that is sulphuric acid, nitric acid, hydrochloric acid. ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर है बात? सर और कौन कौन से क्लासिफिकेशन acids के? एक तो हो गया सोर्स के बेसिस पे, एक हो गया कंसंट्रेशन के बेसिस पे, कंसंट्रेटेड एसिड और डाइल्यूटेड एसिड। अब एक हो जाएगा स्ट्रॉन्ग एसिड या वीक एसिड वाला, आगे उसको भी पढ़ लेंगे, ठीक है। हाँ जी भैया, चलो अब यहां तक समझ में आ गया हो तो आए भैया की हुंकार लगाते जाना चैट बॉक्स के अंदर, मजा आ जाएगा मेरे को फटाफट से कि यार आए भैया लगा दिया तुम लोगों ने, तुम लोगों को समझ में आ रहा है, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं। Now explore everything about salts, इसको फटाफट से निपटाएंगे दोस्त। अब सॉल्ट्स क्या होते हैं? Salts are ionic compounds, basic पढ़ के आए हो। सॉल्ट्स आर आयोनिक कंपाउंड यानी आयोनिक यौगिक होते हैं जिसके अंदर एक पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन यानी कटायन होता है, जो यूजुअली मेटल का आयन होता है एक्सेप्ट अमोनियम, क्योंकि ये नॉन मेटेलिक है। एंड नेगेटिवली चार्ज्ड आयन होता है that is अनायन, जो नॉन मेटेलिक आयन होता है। सॉल्ट हमेशा कटायन अनायन से बनता है। ठीक है भैया, सॉल्ट के कुछ एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। अब सॉल्ट जो है वो ना तो एसिड है ना बेस है, वो एसिड और बेस से मिलकर बनता है आपका सॉल्ट। इतनी देर से पढ़ रहे ना भाई, metal plus dilute acid will give metallic salt plus hydrogen gas. उसी प्रकार मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट और bicarbonate plus acid will give salt plus carbonic acid. तो ये salt, acid plus base will give salt plus water. तो ये जो सॉल्ट है आयोनिक कंपाउंड है। अब जैसे मैंने बोला सोडियम क्लोराइड, तो इसका फॉर्मूला है NaCl, magnesium chloride MgCl2, potassium nitrate KNO3, sodium carbonate Na2CO3, ammonium chloride NH4Cl। अब इसमें कटायन ये है और अनायन ये है, ठीक है, कटायंस और अनायंस है। तो this is metallic part except this, ये नॉन मेटेलिक है, बाकी सारे मेटेलिक है, ये नॉन मेटेलिक है, सारे के सारे नॉन मेटल से बने हैं। ठीक है, समझ में आ गया, राइट, बेसिक सी बात है ये तो। चलिए अब इस सवाल का आंसर कीजिए, आर सॉल्ट्स इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल? भाई क्या इनके ऊपर कोई ओवरऑल चार्ज होता है या नहीं होता है? मतलब ओवरऑल चार्ज पूछ रहा हूं मैं, क्या आपको लगता है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है ये? Are salts electrically neutral? So the correct answer to this question is yes, they are electrically neutral. आप कहोगे कैसे, मैं आपको बताता हूं क्यों। सॉल्ट्स में there is no imbalance of charge, there is no imbalance of charge. अगर इंबैलेंस आएगा तो ओवरऑल चार्ज आएगा, इंबैलेंस ऑफ चार्ज नहीं है ना। देखो मैं बताता हूं, मान लो मैंने बोला NaCl, NaCl में पॉजिटिव चार्ज कितना है भाई, इस पे वन प्लस है, इस पे वन माइनस है। जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज है, तो ओवरऑल चार्ज तो न्यूट्रल हुआ ना। और आयनिक कंपाउंड बनता कैसे भाई, मेटल इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है तो वो कटायन बनाता है, और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है तो वो अनायन बनाता है। भाई जितना इलेक्ट्रॉन मैं दूंगा उतना ही तो सामने वाला लेगा, तो मेटल पे जितना पॉजिटिव चार्ज, नॉन मेटल पे उतना नेगेटिव चार्ज, सिंपल सी बात, तो बराबर ही होगा, ठीक है ना। मान लीजिए मैंने बोला NH4Cl, तो अमोनियम पे ओवरऑल चार्ज क्या होता है? वन प्लस, इस पे होता है one minus, one plus one minus. हाँ जी भैया, चार्जेस क्या है? बैलेंस्ड है। हाँ जी भैया। उसके बाद किसी ने बोला कि सुनील भैया मान लो MgCl2 है तो इसमें तो चार्जेस बैलेंस्ड नहीं है। अरे मेरे दोस्त इसको देखो एक बार अच्छी तरीके से, MgCl2 में कटायन पे चार्ज कितना है? कटायन पे चार्ज है टू प्लस का। क्लोरीन के ऊपर वन माइनस का चार्ज है, लेकिन क्लोरीन का आयन कितना है? टू है। तो ओवरऑल चार्ज कितना हुआ? ओवरऑल चार्ज कितना हुआ? इस पे ओवरऑल चार्ज कितना हुआ? इस पे ओवरऑल चार्ज हुआ टू प्लस, टू प्लस, और इस पे कितना हो गया? एक पे वन माइनस है तो दो पे टू माइनस, तो ये क्या हुआ? न्यूट्रल ही तो हुआ। समझ में आया? न्यूट्रल ही तो हुआ भाई। सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज किया, क्लोरीन ने एक गेन कर दिया, तो Na one plus Cl one minus neutral है। इसने इस पे वन प्लस, इस पे वन माइनस। ऐसे मैग्नीशियम ने एक इलेक्ट्रॉन एक क्लोरीन को दिया, दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे क्लोरीन को दिया, मैग्नीशियम पे टू प्लस, क्लोरीन पे कितना आ जाएगा? एक पे वन माइनस, टोटल दो पे कितना हो जाएगा? टू माइनस। तो ओवरऑल चार्ज क्या है? बैलेंस्ड है भाई। एक पे वन माइनस है, दो क्लोरीन पे कितना हो जाएगा? टू माइनस, और मैग्नीशियम पे कितना है? टू प्लस। बात खत्म। चलो अब बच्चे कहते हैं सुनील भैया स्ट्रॉन्ग एसिड क्या होता है, वीक एसिड क्या होता है? स्ट्रॉन्ग एसिड का मतलब होता है, पहले तो ये याद रखना, स्ट्रॉन्ग एसिड जो कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाता है, कंप्लीटली डिसोसिएट्स इनटू आयंस, ठीक है ना। मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए मैंने बोला H2SO4 ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो इसका मतलब ये दोस्त कि ये कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाएगा आयंस में और ये बना देगा twice of H plus aqueous and ये बना देगा SO4 two minus aqueous. Completely ions में डिसोसिएट हो गया, इसीलिए इसको स्ट्रॉन्ग एसिड कहते हैं। ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, ठीक है। अब ऐसे ही मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मैं आपको लिस्ट भी याद करवा दूंगा, आप टेंशन मत लो, पहले मैं जो बोल रहा हूं उसको सुनो। ये कंसेप्ट नंबर वन हुआ, ये कंसेप्ट नंबर आपका टू होगा। कौन सा वाला? ये वाला कंसेप्ट नंबर आपका टू होगा। मान लीजिए मैं लेता हूं यहां पर, ये तो हो गया ये एसिटिक एसिड, तो ये C H three C double O H acetic acid. अब ये जब डिसोसिएट करेगा तो ये एसीटेट का अनायन बनाएगा और साथ में H plus aqueous बनाएगा। लेकिन मेरे दोस्त कुछ एसीटेट के अनायन और कटायन मिलकर वापस इसको बना देंगे, इसीलिए एरो देखो मैंने कैसा लगाया, ये एरो लगाया है, ये वीक एसिड है।
इनको अगर मैं दोनों को कंपेयर करवाऊं, मान लो मेरे पास एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन है इसका और इसका, ठीक है, उसमें 100 पार्टिकल इसके हैं, 100 पार्टिकल मेरे पास इसके हैं, 100 पार्टिकल पूरे के पूरे आयंस में डिसोसिएट करते हैं, इसके 100 में से 50 पार्टिकल डिसोसिएट करते हैं आयंस पे, बाकी 50 नहीं कर रहे। उसमें हो क्या रहा है भाई, आयंस में डिसोसिएट किया, वापस कंबाइन होके ये बना दिया। तो ये वीक एसिड है क्योंकि ये कम H plus aqueous ion generate करेगा एज कंपेयर टू this. इसके कंपैरिजन में, इसके कंपैरिजन में कम आयंस जनरेट करेगा। भाई ये ज्यादा करेगा, ये कम करेगा। भाई इसके 100 के 100 एच टू एस ओ फोर टूट जाएँगे आयंस बनाने के, इसके नहीं टूटेंगे। रिलेटिवली समझा रहा हूं, समझ में आ रहा है। तो ये कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाएगा इनटू आयंस। और ये जो है वीक एसिड के साथ क्या होता है, वीक एसिड के साथ क्या होता है, वीक एसिड के साथ क्या होता है, partially dissociates into ions, partially dissociates into ions. ठीक, ये एक और तरीका है acids को डिफाइन करने का कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड। तो स्ट्रॉन्ग एसिड वो जो बेसिकली कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाए आयंस में, जैसे कि ये, ठीक है। उसी प्रकार वीक एसिड वो है, वीक एसिड वो है, इसको हटा रहा हूं ताकि आपको इक्वेशन का पार्ट ना लगे। वीक एसिड वो है जो पार्शियली डिसोसिएट करे आयंस में। एरो याद रखना, ये वाला एरो लगेगा, ठीक है, कि ये टूट के इन्होंने दिया और ये कंबाइन करके वापस इसको बना रहे हैं, ठीक। हाँ जी भैया। अब स्ट्रॉन्ग एसिड सिर्फ सात ही स्ट्रॉन्ग एसिड है जो आपको याद रखने, बाकी सब वीक है। कौन सा? सल्फ्यूरिक एसिड, कौन सा है? Sulphuric acid, nitric acid, hydrochloric acid, hydrobromic acid, hydroiodic acid, perchloric acid and chloric acid. ये बेसिकली क्या है? ये है क्लोरिक एसिड और ये है परक्लोरिक एसिड। बाकी सबके नाम में तुम्हें थोड़ा सा लग रहा हो, बाकी सबके तो इजी है, इनके नाम तुमको थोड़े से नए लग रहे होंगे, ठीक है, क्लियर है। Perchloric acid, chloric acid, hydroiodic acid, hydrobromic acid, hydrochloric acid, सभी का लिख देता हूं, चलो आपको इजी कर देता हूं आपके लिए। सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, नाइट्रिक एसिड, ठीक है, hydrochloric acid, hydrochloric acid, hydrobromic acid and hydroiodic acid.
ठीक है, ये आपको बेसिक सी चीजें पता होनी चाहिए। ये सात acids ऐसे हैं जो स्ट्रॉन्ग acids हैं, यानी कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाएँगे आयंस में, और इन आयंस में डिसोसिएट करेंगे तो H plus aqueous की वजह से एसिडिक कैरेक्टर होता है, तो ये स्ट्रॉन्ग acids होंगे। ठीक है, बाकी सारे acids except these seven acids, all acids are weak acids including all organic acids, जो भी आपने पढ़े थे, मैलिक एसिड, टार्टरिक एसिड, है ना, विनेगर, ये सब ये वीक acids हैं। ठीक है, ओके भैया, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बेसिस, अब स्ट्रॉन्ग बेसिस वो होंगे जो कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाएँगे, है ना। जैसे मान लीजिए ये स्ट्रॉन्ग बेस है तो ये भी कंप्लीटली आयंस में डिसोसिएट करेगा, लिख लीजिएगा कंप्लीटली डिसोसिएट्स इनटू आयंस। और जो वीक बेसिस होंगे जैसे ये है तो ये पार्शियली डिसोसिएट करेंगे आयंस में, क्या करेंगे, पार्शियली डिसोसिएट इनटू आयंस। जैसे आप इनकी एक्वस सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, मतलब पानी में इनको अपन ने डिसॉल्व करवा रखा है, तो ये क्या करेंगे, ये बेसिकली आपके पार्शियली डिसोसिएट करेंगे। ठीक है, अब स्ट्रॉन्ग बेसिस आपके कोर्स में जो आपको याद रखने हैं, sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, magnesium hydroxide. और वीक बेसिस जो याद रखने हैं, ammonium hydroxide and copper hydroxide, इसके अलावा अभी अपने काम में आएँगे ही नहीं। बट एक फन फैक्ट मैंने दे दिया है, all metal hydroxides of group 1 and 2 of the modern periodic table. Group क्या है? जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के वर्टिकल कॉलम्स होते हैं, वर्टिकल कॉलम्स होते हैं ना मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, ऐसे 18 वर्टिकल कॉलम है, उसमें से पहले और दूसरे ग्रुप की बात करें तो सारे के सारे बेसिकली स्ट्रॉन्ग बेसिस है, except the hydroxides of beryllium. Lithium का हाइड्रोक्साइड, सोडियम का हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम का हाइड्रोक्साइड, रूबिडियम का हाइड्रोक्साइड, सीजियम का hydroxide, magnesium, calcium, strontium, barium. Hydroxides of all these metals, hydroxides of all these metals are strong bases. ये बेसिकली क्या होंगे? स्ट्रॉन्ग बेसिस होंगे। इन सबके हाइड्रोक्साइड्स स्ट्रॉन्ग बेसिस होंगे। ठीक है, समझ में आ गया? तो sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, magnesium hydroxide strong bases हैं। ये वीक बेसिस में आपको याद रखना है। Ammonium hydroxide, copper hydroxide partially dissociates into ions. ठीक है भैया, अब एक बेहतरीन सा कंसेप्ट मैं आपको सिखाता हूं। कंसेप्ट 1, ध्यान से सीखेगा इस चीज को। ठीक, जैसे मान लीजिए आपको फॉर्मूला ऑफ सॉल्ट दे दिया, आपसे पूछा बेस क्या है, आपसे पूछा एसिड क्या है, तो आप इस कंसेप्ट को सीखना। ठीक है, कंसेप्ट नंबर पहला क्या है, देखो एसिड प्लस बेस will give salt plus water. इस रिएक्शन को क्या कहते हैं? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं, जो कि type of double displacement reaction है। ठीक है सुनील भैया, अब देखिए सुनील भैया, सॉल्ट क्या बन रहा है? सॉल्ट क्या बन रहा है? NH4Cl बन रहा है। साथ में निकाल देते हैं पानी। एसिड और बेस आइडेंटिफाई करना है। अब देखिए बेस क्या होगा, याद रखना सॉल्ट का जो कटायनिक पार्ट होता है वो आता है बेस से। सॉल्ट का जो कटायनिक पार्ट है वो बेस से आता है। इसका मतलब यहां पर जो बेस है वो क्या है? अमोनियम हाइड्रोक्साइड है। तो कटायनिक पार्ट कहां से आया? कटायनिक पार्ट आया आपके बेस से। बचता है अनायनिक पार्ट यानी क्लोरीन, यह आ रहा होगा एसिड से। हाइड्रोजन और क्लोरीन वाला जो एसिड होगा, एसिड यानी हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड, तो वो हो जाएगा HCl। ठीक है, वो हो जाएगा HCl। तो यहां पर, यहां पर ये रहा क्लोरीन, ये रहा क्लोरीन। तो एक सॉल्ट जो आपका बनता है उसका कटायन जो होता है बेस से आता है, और उसका जो अनायन होता है वो एसिड से आता है। HCl plus NH4OH will gives NH4Cl plus H2O। ठीक है, इसी के साथ यहां पर पढ़ते हैं कंसेप्ट नंबर टू। अब मुझे बताइए यहां पर HCl किस प्रकार का एसिड है? HCl Sunil भैया स्ट्रॉन्ग एसिड है। कैसा बेस है? अभी बताया था आपको थोड़ी देर पहले, वीक बेस है। तो अगर मैं सेम क्वांटिटी और सेम कंसंट्रेशन का एसिड और बेस लूं, ये दोनों लूं, तो क्या बेस पूरी तरीके से एसिड को न्यूट्रलाइज कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो जो सॉल्ट बनेगा वो एसिडिक सॉल्ट बनेगा। कैसा सॉल्ट बनेगा? एसिडिक सॉल्ट बनेगा प्लस वाटर। एसिडिक सॉल्ट का मतलब यह है कि जब आप इस सॉल्ट को पानी में घोलोगे तो ये सॉल्ट बेसिकली इन दोनों को प्रोड्यूस करेगा, और ये दोनों को प्रोड्यूस जब करेगा तो जो पीएच है सॉल्यूशन का वो कितना होगा? pH will be lesser than seven. Point समझ रहे हो क्या मैं क्या बोल रहा हूं? मैं कह रहा हूं ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये वीक बेस है, ये इसको कंप्लीटली न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा, तो जो सॉल्ट बनेगा वो कैसा बनेगा? एसिडिक सॉल्ट बनेगा, साथ में पानी बनेगा, इसका पीएच लेसर देन सेवन होगा सॉल्ट का। एसिडिक सॉल्ट है ना, इसको पानी में घोलोगे तो ये फर्दर क्या करता है, इन दोनों को प्रोड्यूस करता है, ये और ये, तो ये और ये, ये इसको न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा, सॉल्यूशन एसिडिक हो जाएगा। हाँ ठीक है, हाँ जी भैया आ जाओ, ये सेम कंसेप्ट अब दूसरी चीज पे लगाते हैं फटाफट से। ठीक है, यहां पर लगाते हैं कंसेप्ट नंबर पहला।
ठीक, अब कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला बेस और एसिड, कॉपर सल्फेट, वैलेंसी कितनी है? टू टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, सिंप्लीफाइड होल नंबर रेशियो वन है, बन जाएगा C U S O four. Salt आ गया? हाँ जी भी आ गया। तो लगा दीजिए acid plus base salt water, water हो जाएगा बेसिकली एच टू ओ, सॉल्ट हो जाएगा कॉपर सल्फेट। अब देखो एसिड दे रखा है एच टू एस ओ फोर, आपको पता है, आपको पता है अनायनिक पार्ट एसिड से आता है, अनायनिक पार्ट एसिड से आता है। कटायनिक पार्ट कहां से आएगा? बेस से आएगा, मतलब कॉपर वाला, कॉपर होगा बेस में, कॉपर वाला बेस। तो बेसिक सब्सटेंसेस वो है जिनमें अभी हाइड्रोक्साइड है हमारे कोर्स में, तो कॉपर हाइड्रोक्साइड। पॉइंट समझ में आया भाई? सल्फेट तो आया एसिड से, कॉपर आ रहा होगा बेस से, और बेस कॉपर वाला तो हाइड्रोक्साइड। अभी हम पढ़ रहे हैं ना बेसिस वो सब्सटेंस है जिनमें ओएच है, तो कॉपर हाइड्रोक्साइड फॉर्मूला बन जाएगा। क्या बन जाएगा? कॉपर हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। ये रहा, समझ में आ गई बात? हाँ जी भैया। तो ये क्या दे देगा? C U S O four plus water. अब आप मेरे से पहले बता दीजिए सॉल्ट का जो नेचर होगा वो बेसिकली क्या होगा? सॉल्ट का जो नेचर होगा वो बेसिकली क्या होगा? ये कंसेप्ट वन है, कंसेप्ट टू देखिए, एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड है, हाँ जी भैया। ये वीक बेस है, हाँ जी भैया। तो ये जो सॉल्ट बनेगा कैसा बनेगा? एसिडिक सॉल्ट बनेगा, हाँ जी भैया। साथ में क्या निकलेगा? वाटर निकलेगा, हाँ जी भैया। बात खत्म। एसिडिक सॉल्ट निकला इसके अंदर। इसका जो पीएच होता है वो लेसर देन सेवन होता है। क्या होता है? लेसर देन सेवन होता है। समझ में आया भाई? ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, वीक बेस है, इसको न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा, तो जो सॉल्ट बनेगा वो क्या है? एसिडिक सॉल्ट बनेगा, साथ में पानी बनेगा। समझ रहे हो? हाँ जी भैया। तो क्या सुनील भैया सिर्फ ऐसे ही होता है कि स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस का रिएक्शन होता है? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अदर पॉसिबल टाइप्स क्या है? मान लीजिए अदर पॉसिबल टाइप्स क्या है। अब मान लीजिए कि आपके पास वीक एसिड है, वीक एसिड अगर रिएक्ट करता है स्ट्रॉन्ग बेस से, ठीक है, तब आपका बेसिक सॉल्ट बनता है और साथ में वाटर बनता है। इसको ट्राई कीजिएगा प्रोडक्ट को बनाने की। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में इससे रिलेटेड एक सवाल है, ये वाला सवाल एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का ही है, उसके अंदर और भी बहुत सारे ऑप्शन है, उनको ट्राई कीजिएगा। तो एक मैकेनिज्म तो ये हो गया, एक ये हो गया, है ना। अब एक और क्या होता है वो भी बता देते हैं, ये हो गया। अब ऐसा भी हो सकता है कि मान लीजिए स्ट्रॉन्ग एसिड है, या मान लीजिए स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है ना, स्ट्रॉन्ग एसिड है ना, या मान लीजिए वीक एसिड है, और, और इसका इंटरेक्शन होता है स्ट्रॉन्ग बेस से और इसका इंटरेक्शन होता है वीक एसिड का वीक बेस से, तो दोनों केसेस में जो सॉल्ट बनेगा न्यूट्रल सॉल्ट बनेगा। ऐसा भी हो सकता है, जैसे NaCl के केस में होता है, जैसे NaCl के केस में होता है। अब NaCl का बेस और एसिड कौन सा होगा? NaCl, तो Na यानी cation, cation comes from the base, base यानी हाइड्रोक्साइड वाला, सोडियम और हाइड्रोक्साइड वाला बेस, NaOH strong base. अब NaCl का जो क्लोरीन है वो एसिड से आएगा, हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड, तो आ, एसिड कौन सा हो जाएगा? HCl। HCl और NaOH क्या हो जाएगा भाई? NaOH strong base, HCl strong acid, तो सॉल्ट क्या हो जाएगा? न्यूट्रल हो जाएगा। ऐसे ही वीक एसिड और वीक बेस का होगा तो न्यूट्रल सॉल्ट बनेगा। ठीक है, ठीक है भैया। इस न्यूट्रल सॉल्ट का जो पीएच होता है वो कितना होता है दोस्त? न्यूट्रल सॉल्ट का पीएच होता है बेसिकली सात, ठीक है, और बेसिक सॉल्ट का जो पीएच होता है वो बेसिकली होता है ग्रेटर देन सेवन। ठीक है, हाँ जी भैया। चलिए अब ये बहुत ही सरल सा सवाल, क्या सॉल्ट सिर्फ न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से बन सकते हैं? हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना? सिंपल सा आंसर क्या है? ना। No, as they are also formed when metal reacts with dilute acids और bases, metal carbonates और बाइकार्बोनेट्स रिएक्ट विद acids. ये भी तो हमने पढ़ा है भाई, मेटल कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट जब एसिड से रिएक्ट कर रहा है तब भी सॉल्ट बन रहा है, मेटल जब डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट कर रहा है तब भी सॉल्ट बन रहा है, मेटल जब एल्कली से रिएक्ट कर रहा है तब भी सॉल्ट बन रहा है, तो रटना क्यों है? ठीक है, हाँ जी भैया सही बात है। चलिए अब उठाते हैं अगला सॉल्ट। ठीक, सबसे पहले कॉमन सॉल्ट या इसको बोलते हैं टेबल सॉल्ट। क्या बात है, कॉमन नेम था कॉमन सॉल्ट या टेबल सॉल्ट। केमिकल नेम क्या है? Sodium chloride. Chemical formula क्या है? NaCl। Occurrence and extraction इसकी हम कैसे कर सकते हैं? देखिए समुद्र के पानी से हम इसकी एक्सट्रैक्शन कर सकते हैं। ये सॉलिड डिपॉजिट्स के फॉर्मेट में भी होता है। ये क्या होता है? ये बेसिकली सॉलिड डिपॉजिट्स होते हैं। क्या होते हैं? सॉलिड डिपॉजिट्स होते हैं इसके। क्या होते हैं? सॉलिड डिपॉजिट्स, सॉलिड डिपॉजिट्स जो कि ब्राउन होते हैं due to impurities, which are brown due to earthly impurities.
या ये हमको कहां से मिल सकता है? इनलैंड लेक्स, जैसे कि सांभर लेक है राजस्थान में, वहां से। अब देखिए ये आपको समझना पड़ेगा कि सबसे पहला सोर्स है समुद्री पानी। समुद्री पानी में नमक घुला हुआ है तो हम क्या करते हैं, ऐसे खड्डे बनाते हैं और उसके अंदर इस पानी को रखते हैं, और सूरज देवता की धूप की वजह से, है ना, और वायु देवता की विंड की वजह से यहां पर क्या होता है, जो पानी है वो वाटर इवेपोरेट कर जाता है, वाटर इवेपोरेट्स, पानी इवेपोरेट कर जाता है और आपको बेसिकली नमक बचता है, नमक मिलता है। उस नमक का प्योरिफिकेशन करके उसमें बेसिकली आयोडाइज्ड सॉल्ट उसको बनाने के लिए सोडियम आयोडाइड या पोटेशियम आयोडाइड आप डालते हो ताकि आयोडीन हमारी बॉडी को मिल सके, और वो मार्केट में बिकता है फिर। उसी प्रकार इनलैंड लेक्स के अंदर भी यही होता है, ये सेम प्रोसेस इनलैंड लेक्स जो होती है उनके अंदर भी होता है, जैसे सांभर लेक में भी यही होता है। रॉक सॉल्ट क्या होती है बेटा? सॉलिड डिपॉजिट्स होते हैं जहां पर कि वो ब्राउन कलर के होते हैं due to the earthly impurities. ये है रॉक सॉल्ट, आप देख सकते हैं। अब ऐसा माना जाता है कि कुछ जो समुद्र थे, जो सीज थे, सागर थे, वो सूख गए, सूख गए, पानी उड़ गया, तो बाकी जो चीजें सॉलिड डिपॉजिट रह गए तो नमक है, हम उसको ड्रिलिंग करके उस नमक को निकालते हैं। ठीक है, हाँ। अब इसके यूजेस क्या है? It is an essential constituent of our diet. हमारी बॉडी का बहुत ही असेंशियल कॉन्स्टिट्यूएंट है basically sodium chloride, because it helps in a lot of processes in our body. भाई आपके ब्लड का प्रेशर बढ़ता और घटता है, उसमें भी रिस्पॉन्सिबल है ये आपका सोडियम क्लोराइड, ठीक है ना। ब्लड का प्रेशर जो आपका बढ़ता और घटता है उसमें भी रिस्पॉन्सिबल है आपका बेसिकली सोडियम क्लोराइड, ठीक है। उसके बाद it is an important raw material for the production of other raw materials of daily use such as sodium hydroxide, bleaching powder, baking soda etcetera. उनको बनाने में भी इसकी काफी ज्यादा जरूरत पड़ती है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे चलते हैं। अब आता है हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड का कॉमन नेम क्या है? बेसिकली इसका कॉमन नेम है कास्टिक सोडा, या इसको हम बोलते हैं लाई, लाई, ठीक है ना। केमिकल फॉर्मूला क्या है इसका? NaOH, manufactured by chlor alkali process. कौन सा प्रोसेस? क्लोर एल्कली प्रोसेस, जिसमें एल्कली यानी वाटर सोल्यूबल बेस कौन सा है, इसके अंदर एल्कली जो है वो मेन प्रोडक्ट है, और मेन प्रोडक्ट इस प्रोसेस का क्या है? मेन प्रोडक्ट इस प्रोसेस का NaOH है।
उसी प्रकार क्लोर का मतलब यहां पर क्या है मेरे दोस्त? क्लोर का मतलब है यहां पर chlor stands for chlorine and chlorine इस प्रोसेस का क्या है? बाय प्रोडक्ट या फिर सेकेंडरी प्रोडक्ट है, बाय प्रोडक्ट और सेकेंडरी प्रोडक्ट। आपको यह समझना पड़ेगा कि ये प्रोसेस आप किस लिए करवा रहे हो। आप ये प्रोसेस करा रहे हो ताकि आप सोडियम हाइड्रोक्साइड प्रोड्यूस कर सको, लेकिन इसमें दो बाय प्रोडक्ट या सेकेंडरी प्रोडक्ट निकलते हैं जो हमने बनाने नहीं थे लेकिन बन गए, वो है क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस। तो क्लोरीन से प्रोसेस का नाम पड़ा क्लोर एल्कली प्रोसेस। ये ऐसे छोटे छोटे देखिए चमकीले से छोटे छोटे व्हाइट पैलेट्स होते हैं, white pellets of sodium hydroxide, ऐसा होता है। ठीक है, क्लियर है यहां तक बात? आइए क्लोर एल्कली प्रोसेस फटाफट से खत्म करें। सबसे पहली चीज आपको लेना है ब्राइन सोल्यूशन। कौन सा? आपको लेना है ब्राइन सोल्यूशन, यानी बेसिकली आपने नमक को पानी में घोला, NaCl को आपने पानी में घोला, NaCl को आपने क्या किया, NaCl is dissolved into water. क्या है? NaCl is dissolved in water, और ये क्या बनाएगा? NaCl aqueous बनाएगा। अब ये आयनिक कंपाउंड है तो ये डिसोसिएट करेगा किसमें? आयंस में डिसोसिएट करेगा। आयनिक कंपाउंड क्या करते हैं? आयंस में डिसोसिएट कर जाते हैं, आयंस में टूट जाते हैं, टूट जाएगा। NaCl aqueous का मतलब क्या है कि सोडियम के कटायन के चारों तरफ पानी है, क्लोरीन के कटायन के चारों तरफ पानी है, एक्वस आयंस है, ठीक है, आयंस में टूट गया। अब ये जो ब्राइन सोल्यूशन है, इस ब्राइन सोल्यूशन को मेरे दोस्तों आप यहां से इस पर्टिकुलर चेंबर से अंदर की तरफ घुसाओगे, ये अंदर की तरफ यहां से आएंगे, ठीक है सुनील भैया आएंगे। अब देखिए यहां पर ये जो पार्ट है ये पॉजिटिवली चार्ज्ड है, तो इस वाली इलेक्ट्रोड को बोलेंगे बेसिकली हम एनोड, और इस वाली इलेक्ट्रोड को हम बोलेंगे क्या, इस वाली को हम बोलेंगे कैथोड। यानी जो नेगेटिव पोटेंशियल से कनेक्टेड है that is cathode, positive potential से कनेक्टेड है that is basically आपकी एनोड। क्या बात है सुनील भैया। अब ध्यान से सुनना क्या होता है। ये जो क्लोरीन के अनायंस हैं भाई, क्लोरीन के जो अनायंस हैं ये फटाफट फटाफट इसकी तरफ भागने लगते हैं, क्योंकि ये पॉजिटिवली चार्ज्ड है और ये आयंस नेगेटिव है तो ये इधर जाने लगते हैं, ठीक है, ठीक है। अब होता क्या है एनोड पे क्या होता है, सबसे पहले आप ये समझिए कि ये जो क्लोरीन के आयंस हैं एनोड पे जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेंगे। क्या करेंगे? इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेंगे, यानी एनोड पे क्या हो रहा है, एक तरीके से ऑक्सीडेशन हो रहा है। ऑक्सीडेशन का एक और मतलब होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्या मतलब होता है? Loss of electrons. तो ये जो क्लोराइड के आयंस हैं ये फटाफट एनोड पे जाएंगे, यहां पर वो इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेंगे, ऑक्सीडेशन प्रोसेस होगा, ये इलेक्ट्रॉन्स फर्दर ट्रेवल करके कैथोड पे आते हैं। अब देखिए क्या होगा, क्लोरीन वाला पार्ट समझ में आया कि क्लोराइड के आयंस यहां पर गए, इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स को लूज किया और क्लोरीन गैस का निर्माण किया एनोड पे। कौन सी गैस का निर्माण किया? क्लोरीन गैस का निर्माण किया एनोड पे। अब यहां से जो सोडियम के आयंस है दोस्तों, ये आयन एक्सचेंज मेम्ब्रेन है, ये एक ऐसी सेलेक्टिव मेम्ब्रेन है जो कुछ सेलेक्टेड आयंस को यहां से जाने देगी। जैसे मान लीजिए सोडियम के कटायन को जाने देती है, चले गए सोडियम के कटायन, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, इधर चले गए। अब इधर आपको H plus और OH माइनस दिख रहा है क्योंकि जो पानी है वो भी आपका डिसोसिएट करता है into H plus and OH minus ions में। इस प्रोसेस को सेल्फ आयोनाइजेशन ऑफ वाटर कहते हैं, सेल्फ आयोनाइजेशन ऑफ वाटर कहते हैं, या इसको ऑटोप्रोटोलिसिस ऑफ वाटर कहते हैं, कि पानी खुद से खुद को तोड़ रहा है, ठीक है। हाँ, अब देखिए यहां पे H plus ions है, Na plus यहां से आ गया, इधर आ गया Na one plus, OH one minus available है। अब H plus का साइज काफी ज्यादा छोटा होता है, फटाफट से भग जाएगा कैथोड की तरफ, जो कि नेगेटिवली चार्ज है, पॉजिटिवली चार्ज है। सोडियम के कटायन से ज्यादा स्पीड से जाएगा कौन सा? हाइड्रोजन जाएगा स्पीड से। साइज छोटा है, अनस्टेबल है, बोलेगा मेरे को इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब जो इलेक्ट्रॉन तुम्हारे एनोड से आ रहे थे वो बेसिकली हाइड्रोजन क्या कर लेगा, गेन कर लेगा। ये जो इलेक्ट्रॉन एनोड से आ रहे थे ना, एनोड से आ रहे थे, वो कैथोड पे गेन करके हाइड्रोजन गैस का निर्माण करेगा, ठीक है। तो कैथोड पे क्या होगा? कैथोड पे होगा रिडक्शन, और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्या बोलते हैं? गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लेगा। तो देखिए कैथोड पे हाइड्रोजन गैस बनी, एनोड पे क्लोरीन गैस बनी, और near the cathode sodium hydroxide बना, near the cathode sodium hydroxide बना, ठीक है। तो ओवरऑल रिएक्शन क्या है इस प्रोसेस की? Twice of NaCl aqueous plus twice of H2O, ठीक है, will gives twice of NaOH aqueous plus hydrogen plus chlorine. इस प्रोसेस का एक और नाम भी है, हम यहां पर एक तरीके से इलेक्ट्रोलाइसिस कर रहे हैं, किसका? ब्राइन सोल्यूशन का। तो हम इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ ब्राइन सोल्यूशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Electrolysis ऑफ ब्राइन सोल्यूशन। यानी हमने बिजली देकर एक तरीके से, इलेक्ट्रिसिटी देकर हमने एक तरीके से इस पर्टिकुलर चीज को तोड़ दिया इनटू मल्टीपल प्रोडक्ट्स, ठीक है ना। बिजली यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी देकर हमने इसको तोड़ दिया, ठीक है, NaOH, hydrogen और क्लोरीन गैस में। क्या बात है। तो देखिए कैथोड पे आपको कौन सी गैस मिलती है? Hydrogen gas. एनोड पे आपको कौन सी गैस मिलती है? Chlorine gas and sodium hydroxide near the cathode.
अब देखिए डीग्रीजिंग ऑफ मेटल्स, यानी एक तरीके से इनके ऊपर जो बेसिकली ग्रीस और ऑयल लगा हुआ है उनको हटाने के काम में आता है, सोप्स एंड डिटर्जेंट्स बनाने के काम में आता है, पेपर मेकिंग के काम में आता है, आर्टिफिशियल फाइबर्स बनाने के काम में आता है NaOH। Chlorine gas water treatment के काम में आती है, स्विमिंग पूल के काम में आती है, पीवीसी बनाने यानी पॉलीविनाइल क्लोराइड बनाने के काम में आती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन बनाने के काम में आती है, पेस्टिसाइड बनाने के काम में आती है, डिसइंफेक्टेंट यानी कीटाणु मारने काम में आती है, kill germs on non living surfaces, इनको मारने के काम में भी आती है। ठीक, बहुत बढ़िया। ऐसे ही ये फ्यूल की तरह यूज होता है, liquid hydrogen in rockets, rocket के अंदर एस फ्यूल यूज होती है लिक्विड हाइड्रोजन। मार्गरीन क्या होती है? ये एक तरीके से ब्रेड स्प्रेड होती है। क्या होती है? ब्रेड स्प्रेड होती है, यानी ब्रेड पे लगा के खाते हैं, उसको बनाने के काम में आता है आपका क्या? आपका हाइड्रोजन गैस। क्या होती है? ब्रेड स्प्रेड होती है, ब्रेड पे लगा के खाने के काम में आती है, उसको बनाने के काम में आता है। Ammonia for fertilizers, nitrogen plus hydrogen will gives ammonia NH3, उसको बनाने के काम में आता है। ये दोनों मिल जाएँगे तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बना लेंगे, एचसीएल बना लेंगे, है ना। ये तो पता ही आपको, hydrogen gas plus chlorine gas, है ना, in the presence of sunlight या फिर light will gives twice of HCl gas. इसको आप डिसॉल्व कीजिए पानी में, डिसॉल्व इन H2O, तो ये आपको दे देगा HCl aqueous, that is hydrochloric acid, ये दे देगा। स्टील की क्लीनिंग में, अमोनियम क्लोराइड बनाने में, मेडिसिन कॉस्मेटिक्स बनाने के काम में आता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो I hope आपको ये सारे यूजेस यहां पर अच्छी तरीके से क्लियर है मेरे दोस्त। अब चलते हैं फटाफट से आगे। अगला हमारे पास क्या है? अगला हमारे पास क्या है? That is calcium oxychloride, chemical formula CaOCl2। Actual formula काफी कॉम्प्लेक्स है, actual formula is quite complex, ठीक है, तो इसी से काम चलाइए। कैसा पाउडर होता है? येलोइश व्हाइट पाउडर होता है। प्लीज रिमेंबर, कैसा पाउडर होता है? येलोइश व्हाइट कलर का पाउडर होता है। कॉमन नेम आपको पता है ब्लीचिंग पाउडर, जिससे आप ब्लीचिंग करवाने के लिए जाते हैं, bleaching powder, that is calcium oxychloride, manufactured by, ठीक है, एंड प्रिंसिपल ऑफ मैन्युफैक्चर। तो मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए आप हेजन क्लेवर प्लांट का इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें तो आप रिवीजन कर रहे हैं, वरना मैं आपको बताता, या फिर बेसिकली बैकमैन्स प्लांट का हम इस्तेमाल करते हैं।
बैकमैन प्लांट या बेसिकली हेजन क्लेवर प्लांट में इस रिएक्शन को करवाया जाता है, जिसमें होता क्या है कि जो आपको बाय प्रोडक्ट मिला है ना क्लोरीन गैस का, the chlorine gas that is obtained as a by product. Chlor alkali process के दो बाय प्रोडक्ट है, हाइड्रोजन गैस और chlorine gas. So the chlorine gas obtained as a by product from the chlor alkali process when reacts with dry slaked lime produces bleaching powder. तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जब क्लोरीन गैस से रिएक्ट करता है तो calcium oxychloride and basically steam यानी वाटर वेपर को जनरेट करता है। I hope आपको ये समझ में आ रहा है। ठीक है, ठीक है, हाँ जी भैया। अब इसके कुछ यूजेस हैं, फटाफट से देख लीजिए। It is used in textile industry for bleaching cotton and linen, यानी एक तरीके से डिसकलरिंग करने के काम में आता है, डिसकलरिंग और वाइटनिंग करने के काम में आता है। यानी एक तरीके से अगर किसी चीज का रंग आपको उड़ाना है तो आप ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे देखिए, अगर ये पहले ऐसे थे, हल्का सा येलोइश टिंज था, तो आफ्टर कैसे थे, कलर ही उड़ा दिया, पीला कलर उड़ा दिया। तो किसी चीज का रंग उड़ाना है तो ब्लीचिंग एक्शन करवा दीजिए, ब्लीचिंग पाउडर को यूज करिए। ये एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और सिमिलरली ये पानी को डिसइंफेक्ट करने काम में आता है। इसकी ये दोनों प्रॉपर्टीज एक सब्सटेंस की वजह से जिसका नाम है क्लोरीन गैस, ये रिलीज करता है क्लोरीन गैस को, जिस वजह से प्रोसेस होता है, ठीक है ना, because of chlorine gas. So this behaviour is because of chlorine gas. किसकी वजह से ये? क्लोरीन गैस की वजह से ये बिहेवियर शो करता है, ठीक है। ये यूजेस याद रहेंगे, एक, दो और तीन। बहुत बढ़िया, आगे आइए। अब देखिए सोडा ऐश, ये बेसिकली क्या है, दोनों के कॉमन नेम्स है। कॉमन नेम है सोडा ऐश और बेकिंग सोडा। अब ये केमिकल फॉर्मूला यहां पर क्या है इसका, इसका है Na2CO3 और इसका क्या होगा NaHCO3। क्या बात है। केमिकल नेम क्या है इसका, सोडियम कार्बोनेट। इसका केमिकल नेम क्या है, सोडियम कार्बोनेट। और इसका केमिकल नेम क्या है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। क्या है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। क्या बात है। अब इट इज मैन्युफैक्चर्ड बाय, कौन से प्रोसेस से बनाते हैं, तो यह बनाया जाता है अमोनिया सोडा प्रोसेस से बनाया जाता है, अमोनिया सोडा प्रोसेस, जिसका अनदर नेम क्या है, सॉल्वेस प्रोसेस है। एंड ये सॉल्वेस प्रोसेस का मेन प्रोडक्ट है। क्या है, मेन प्रोडक्ट यही है, जिस वजह से हम प्रोसेस को करते हैं। और ये बेसिकली क्या है, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, intermediate product of Solvay's process.
समझ रहे हो? इंटरमीडिएट और बाय प्रोडक्ट में काफी अंतर है। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट का मतलब है कि एक प्रोसेस हमने कर रहे थे, हमें लास्ट चीज जो चाहिए उससे मान लीजिए लास्ट सेकंड चीज है, एक इंटरमीडिएट आया, मान लीजिए ये बेसिकली बेकिंग सोडा मेरे पास आया प्रोसेस में। अब इसको मैं गर्म करके अपने मेन प्रोडक्ट को ऑब्टेन करूंगा। मैं मेजरली ये प्रोसेस कर रहा हूं इसको पाने के लिए। ये मेरे पास बन गया, मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, तू अपने आप टूट और इसको बना। तो ये क्या मेन प्रोडक्ट है, ये बाय प्रोडक्ट नहीं है। बाय प्रोडक्ट का मतलब है जो मेन प्रोडक्ट के साथ में बने उनको बाय प्रोडक्ट कहा जाता है। ठीक है कि भाई हम मेन प्रोडक्ट बना रहे थे उसके साथ साथ ये बन गए तो ये बाय प्रोडक्ट हो गए। ये बना, इसको तोड़ के हम ये बनाएंगे, तो ये इंटरमीडिएट था, इसके बाद ये फाइनल प्रोडक्ट हमारा बनेगा। क्लियर है बात? That is Na2CO3 is the chemical formula, NaHCO3 is the chemical formula, sodium carbonate, sodium hydrogen carbonate, ammonia soda process या जिसको सॉल्वेस प्रोसेस कहते हैं, इसका मेन प्रोडक्ट ये है और intermediate product of Solvay's process ये है। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है कि Na2CO3 का फॉर्मूला है वॉशिंग सोडा। अरे गलत बात है, गलत फहमी आपको, सोडा ऐश कहते हैं इसको। ठीक है, क्लियर है बात? हटू सामने से। ठीक है भैया। अब अमोनिया सोडा प्रोसेस या सॉल्वेस प्रोसेस होता क्या है, एक फ्लो चार्ट के फॉर्मेट में मैं आपको इसको जल्दी से समझा दूंगा। सबसे पहले आपको लेना है ब्राइन सोल्यूशन। क्या लेना है? Brine solution. क्या लेना है? Brine solution. सबसे पहले सोडियम क्लोराइड को पानी में डालना है, ब्राइन सोल्यूशन बनाना है। That is the very first step. इसको आपको क्या करना है? अमोनिया टावर में डालना है। कहां पे डालना है? अमोनिया टावर में। अमोनिया टावर में जैसे ही आप इसको डालेंगे तो अमोनिया टावर में NH3 gas आएगी। भाई आपने ब्राइन सोल्यूशन को अमोनिया टावर में डाला, उस अमोनिया टावर में अमोनिया गैस आ रही है, जिस वजह से जो ब्राइन है इसे बोलेंगे अमोनिएटेड ब्राइन। ठीक है, इस अमोनिएटेड ब्राइन को हम कार्बोनेटिंग टावर में डालेंगे जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस इनसे मिलेगी। हमने ब्राइन सोल्यूशन बनाया, ब्राइन सोल्यूशन को अमोनिया टावर में डाला जहां पे अमोनिया गैस इससे मिक्स होगी, उसके बाद इसको कार्बोनेटिंग टावर में डाला जहां पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस इससे मिक्स होगी। तो NaCl plus H2O plus NH3 plus CO2 will gives NaHCO3 and NH4Cl। ठीक है, हाँ। अब कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहां पर कैसे आ रही है उसको समझना। आपके पास लाइमस्टोन है CaCO3, आप चूना भट्टी के अंदर इसको बढ़िया से गर्म करेंगे तो ये आपको कैल्शियम का कार्बोनेट क्या देगा, कैल्शियम का ऑक्साइड और CO2 देगा। इस CO2 को आप यहां ट्रांसपोर्ट मार दो तो कार्बोनेटिंग टावर में कार्बन डाइऑक्साइड गैस ऐसे आती है। तो ये NaCl plus H2O plus NH3 plus CO2 will react to give NaHCO3 and NH4Cl। NaHCO3 soluble नहीं है यहां पे, ठीक है, ठीक है। अब क्या होगा दोस्त, अब क्या होगा दोस्त, इसको और थोड़ा सा ध्यान से समझिए। अब क्या होगा दोस्त, अब क्या होगा, ध्यान से समझिए। CaCO3 लिया, लाइम क्लेन में हीट किया, CO plus CO2 आया, CO2 लिया, इधर टावर में दे दिया। अब यहां पे NaHCO3 नहीं घुलता, तो NaHCO3 नहीं घुलता तो इसको फिल्टर करके आप बाहर निकाल दीजिए, इसको फिल्टर करके आप बाहर निकाल दीजिए, ठीक है, फिल्टर कीजिए। और ये हीट वाला प्रोसेस मैं आपको अभी बताऊंगा नेक्स्ट पेज पे कि ये सोडा ऐश कैसे मिलता है। भाई आपका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट डिसॉल्व नहीं हो रहा ना, फिल्टर करके बाहर निकालो, फिल्टर, फिल्टर NaHCO3। बस अभी आपने ये किया, हाँ इसको अभी हटा दो, ये मैं आपको नेक्स्ट पेज पे बताऊंगा और अच्छी तरीके से, ताकि डिटेल में क्वेश्चन बताऊं। NH, NaHCO3 आपने बाहर निकाल दिया, हाँ। अब देखिए यहां पर क्या हो रहा था भाई, लाइमस्टोन को हमने लाइम क्लेन में तोड़ा, CO2 यहां दे दिया, CO यहां लिया, CO की हमने स्लेकिंग कराई तो क्या दे देगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दे देगा। क्या बात है, इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को इस बचे हुए अमोनियम क्लोराइड से रिएक्ट करवाते हैं। तो देखिए ये आपके पास क्या है, कैल्शियम आपके पास हो जाएगा कटायन, ये हो जाएगा अनायन, अमोनियम हो जाएगा अगेन आपके पास कटायन, और ये हो जाएगा बेसिकली अनायन। कटायन अनायन को एक्सचेंज मारो, कैल्शियम क्लोराइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम क्लोराइड और अमोनियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड टूटेगा NH3 और H2O में, जैसे कार्बोनिक एसिड टूटता है। अमोनिया आएगी, अमोनिया को ट्रांसपोर्ट कर दोगे इस पर्टिकुलर आपके अमोनिया टावर में। समझ में आया? देखो ब्राइन सोल्यूशन बनाया सबसे पहले, सबसे पहले ब्राइन सोल्यूशन बनाया, अमोनिया टावर में डाला, अमोनिया गैस आई, अमोनिएटेड ब्राइन बना, कार्बोनेटिंग टावर में डाला, कार्बन डाइऑक्साइड गैस आई, रिएक्शन होगी, NaHCO3 बनेगा और NH4Cl बनेगा। NaHCO3 को फिल्टर करके बाहर निकाल लिया। अब सुनो, लाइमस्टोन है, लाइम क्लेन में हीट करेंगे, कैल्शियम ऑक्साइड प्लस CO2 देगा, CO2 को इधर दे दो, कैल्शियम ऑक्साइड की स्लेकिंग करें, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, इसकी रिएक्शन NH4Cl से कराओ, कटायन एनायंस को एक्सचेंज करोगे, CaCl2 plus ammonium hydroxide बनेगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड टूटेगा NH3 plus H2O में, NH3 को यहां पे दे दो, यहां दे दिया, इधर आ गया। अब बाय प्रोडक्ट क्या बन रहा है इस प्रोसेस का, सेकेंडरी प्रोडक्ट CaCl2 बन रहा है, ठीक। बाय प्रोडक्ट क्या है, CaCl2 है, और ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट मानते हैं हम, ये बाय प्रोडक्ट नहीं मानते, उसको इंटरमीडिएट मानते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी मदद से मैं ये लेके आऊंगा, इसकी मदद से मैं सोडा ऐश बनाऊंगा, इसीलिए इसको बाय प्रोडक्ट नहीं कहूंगा, बाय प्रोडक्ट इसको कहूंगा। ये CaCl2 मिल गया, इसको मैं रख दूंगा। अभी NaHCO3 है, इसको तोड़ के Na2CO3 बनाऊंगा, तो फाइनल मेरे पास क्या बचा, Na2CO3 और CaCl2 बचा। तो Na2CO3 तो मेन प्रोडक्ट हो गया और बाय प्रोडक्ट क्या हो गया, CaCl2 हो गया। समझ गए? हाँ। अब देखो मैं क्या करूंगा, thermal decomposition of baking soda करूंगा, इसको बढ़िया तरीके से हीट मारूंगा, बढ़िया तरीके से हीट मारूंगा तो ये sodium carbonate plus H2O plus CO2 देगा। थर्मल डिकम्पोजिशन यानी हीट करके इसको डिकम्पोज करवा दिया मैंने, तो ये टूटेगा Na2CO3 plus H2 और CO2 में टूटेगा, मुझे मेरा मिल गया सोडा ऐश। ये बेसिकली मेरा मेन प्रोडक्ट है, मेन प्रोडक्ट।
Main product of Solvay's process. समझ गए? तो अब सॉल्वेज प्रोसेस का फाइनल तुम्हारे पास क्या क्या बचा? सॉल्वेज प्रोसेस में फाइनल बचा सुनील भैया Na2CO3 और CaCl2। NaHCO3 कहां बचा? NaHCO3 को तो हमने कन्वर्ट कर दिया, इसीलिए NaHCO3 intermediate product है। फाइनल क्या बचा? Na2CO3 बचा और साथ में CaCl2 बचा। इस बेचारे का तो हमने कत्ल करके क्या बना दिया? Na2CO3 बना दिया। समझे? हाँ। अब इसकी क्रिस्टलाइजेशन कर दो। क्रिस्टलाइजेशन तुमने क्लास नाइन्थ में पढ़ी है। मेजरली सॉल्ट्स क्रिस्टलाइजेशन से मिलते हैं कि भाई जो भी आपके पास सॉल्ट है इसका एकदम सैचुरेटेड सोल्यूशन आप बना दो, मतलब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्ट पानी में डिसॉल्व है, और नहीं डिसॉल्व हो रही तो गर्म करो और डिसॉल्व करते हो, गर्म करो और डिसॉल्व करते हो, गर्म करो और डिसॉल्व करते जाओ, फिर ठंडा करने के लिए रख दो। जैसे ठंडा करने के लिए रख दोगे टेम्परेचर घटेगा, तो वो जो डिसॉल्व्ड सॉल्ट है उसकी सॉल्युबिलिटी घटेगी, वो क्रिस्टल्स के फॉर्मेट में बाहर आएगी। किसके फॉर्मेट में? क्रिस्टल्स के फॉर्मेट में बाहर आएगी। तो यहां पर क्रिस्टलाइजेशन जब अपन करते हैं Na2CO3 का, तो ये वाटर के जो मॉलिक्यूल्स हैं उस पर अटैच हो जाते हैं और बनता है Na2CO3.10 of H2O। क्या बनता है? Na2CO3.10 of H2O। इसका सरल सा मतलब क्या है कि एक फॉर्मूला यूनिट पे 10 पानी के मॉलिक्यूल, 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 पानी के मॉलिक्यूल एक फॉर्मूला यूनिट पे अटैच हो चुके हैं। ठीक है, हाँ जी भैया, 10 फॉर्मूला यूनिट एक पानी के मॉलिक्यूल पे अटैच हो चुके हैं। तो ये आपका क्या है? ये आपका कहलाता है वॉशिंग सोडा। क्या कहलाता है? वॉशिंग सोडा। ये रहा, ठीक है। और ये जो 10 पानी के मॉलिक्यूल्स है ये क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। क्या मतलब है इसका? The fixed number of water molecules that are attached to one formula unit salt and makes the salt crystalline, that is fixed geometrical shape. जो fixed number of water molecules इस पे अटैच होंगे, जिसकी वजह से इसका एक डेफिनेट ज्योमेट्रिकल शेप आएगा, मतलब एक क्रिस्टल लाइक स्ट्रक्चर अटेन कर लेगा, ये एकदम फिक्स्ड स्ट्रक्चर आ जाएगा, क्रिस्टल लाइक स्ट्रक्चर आ जाएगा, डेफिनेट ज्योमेट्रिकल शेप होगा। इसे वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं। यानी ऐसा पानी जो क्रिस्टल लाइक स्ट्रक्चर दे, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। याद रखना कुछ केसेस में ये कलर भी दे देता है क्रिस्टल्स को, जैसे कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट, पानी उड़ा दोगे तो व्हाइट हो जाएगा, पानी रहेगा तो नीला रहेगा। FeSO4.7H2, पानी उड़ा दोगे तो व्हाइट हो जाएगा, पानी रहेगा तो ग्रीन रहेगा, ऐसे। ठीक है, समझ में आ गई मेरी बात? क्लियर है? ठीक है। एक बात और याद रखना, ये वॉशिंग सोडा है और ये एक बेसिक सॉल्ट है। कैसा सॉल्ट है? बेसिक सॉल्ट है। इंपॉर्टेंट बात, इसका केमिकल नेम क्या है? Sodium carbonate, sodium carbonate decahydrate, sodium carbonate decahydrate. NCERT में लिखा है रिक्रिस्टलाइजेशन ऑफ सोडा ऐश, उसका क्या मतलब है वो भी बताता हूं। एनसीईआरटी तीसरे स्टेप को पहला स्टेप बता रही है। मान लो ये बना हुआ होता N A two C O three dot N H two, मैं मान लो इसमें से पानी उड़ा दूं तो क्या होगा, हीट करके पानी उड़ा दूं तो N A two C O three plus ten H two हो जाएगा। फिर से उस N A two C O three को अगर मैं पानी में डाल के सैचुरेटेड सोल्यूशन बना के गर्म कर रहा हूँ, फिर ठंडा करने के लिए रख रहा हूँ, फिर क्रिस्टल बनेंगे, तो रिक्रिस्टलाइजेशन होगा। एनसीईआरटी ने वो चीज लिखी है, मैंने डायरेक्टली फर्स्ट स्टेप लिखा है क्रिस्टलाइजेशन। भाई ये सॉल्ट पड़ा है, इसको गर्म करके पानी उड़ाऊं, फिर उस सॉल्ट को लूं, फिर उस सॉल्ट में पानी डालूं, फिर उससे क्रिस्टल बनाऊं, कोई मतलब नहीं है। तो directly crystallization of soda ash की आपको ये मिला, आपने इसका सैचुरेटेड सोल्यूशन बनाया, गर्म किया, ठंडा करने रखा, क्रिस्टल्स के फॉर्मेट में मिल जाएगा। क्लास नाइन्थ का कंसेप्ट है ये। इसे कहते हैं वॉशिंग सोडा। ये एक बेसिक सॉल्ट है। इसका सरल सा मतलब ये है कि एक फॉर्मूला यूनिट पे 10 पानी के मॉलिक्यूल लगे हुए हैं, इन्हें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं। जो fixed number of water molecules इस पे चिपके हुए हैं, जिस वजह से इसका एक फिक्स्ड ज्योमेट्रिकल शेप है, क्रिस्टल लाइक स्ट्रक्चर है। और कुछ केसेस में ये कलर भी देते हैं क्रिस्टल्स को। इसका नाम क्या है, chemical name sodium carbonate decahydrate. Decahydrate 10 पानी के मॉलिक्यूल, ठीक है। हाँ जी भैया। Now uses of baking soda. देखिए ये बेकिंग पाउडर बनाने के काम में आता है, जो कि मिश्रण है आपके बेकिंग सोडा का, mild edible acid such as tartaric acid का एंड कॉर्न स्टार्च का। देखिए कॉर्न स्टार्च का काम होता है यहां पर एब्जॉर्ब करना moisture, absorbs moisture, absorbs moisture to prevent unintentional reaction. मान लीजिए आप यहां पर कॉर्न स्टार्च नहीं डालते तो बेकिंग सोडा और सिर्फ माइल्ड एडिबल एसिड है, एयर से मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेंगे, ये गीला हो जाएगा और ये इससे रिएक्ट कर लेगा। तो baking soda is metal hydrogen carbonate, this is acid, it will give salt plus water plus carbon dioxide gas, खराब हो गया पाउडर। तो इसीलिए कॉर्न स्टार्च रखते हैं ताकि एयर के अंदर जो मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब करके रखे और इनके अनइंटेंशनल रिएक्शन ना हो। भाई आप जब कराना चाहो तब ये रिएक्शन हो। मान लो आपने इंटेंशनली क्या किया, वाटर डाला, water is added, water is added, तो बेसिकली क्या प्रोड्यूस होगा, salt plus water plus carbon dioxide gas produce होगी। और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या होती है, आपके डफ मेक्स डफ फ्लफियर, यानी जो आप केक वगैरह बना रहे हो उसको ज्यादा फ्लफियर बनाने के लिए, फुलाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। आपने देखा ना केक फूला हुआ होता है, वो किसकी वजह से फूलता है? Because ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होती है उसके अंदर से निकलती है तो वो फूल जाता है, ठीक है ना। तो चाहे बेकिंग सोडा हो चाहे बेकिंग पाउडर हो, दोनों ही लीवनिंग एजेंट है। कैसे एजेंट है? लीवनिंग एजेंट है, बेकिंग में यूज किए जाते हैं। चाहे अलोन बेकिंग सोडा हो चाहे अलोन बेकिंग पाउडर हो, दोनों लीवनिंग एजेंट है। दोनों का काम एट the end यही है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालना, जिससे केक फ्लफियर होगा। अब बेकिंग पाउडर के केस में तो क्या आपने पानी ऐड करा, इन दोनों की रिएक्शन हुई, सॉल्ट वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड निकला और वो फूल जाएगा। कुछ बेकिंग पाउडर में आपको हीट करना भी होता है, उससे भी ये रिएक्शन हो जाती है। बेकिंग सोडा के केस में क्या, अगर आपके पास अलोन बेकिंग सोडा है, you only have baking soda, only baking soda है आपके पास, घर में बेकिंग पाउडर नहीं है, only baking soda, only baking soda है आपके पास, समझ रहे हो? तो ओनली बेकिंग सोडा के केस में आपको क्या करना पड़ेगा, बेकिंग सोडा के साथ मिक्स विनेगर या फिर बेसिकली लेमन जूस। मान लीजिए आपकी मम्मी के पास बेकिंग पाउडर नहीं है, ओनली बेकिंग सोडा है घर पे, तो वो क्या कर सकती हैं, लेमन जूस या विनेगर का यूज कर सकती है। इससे भी क्या होगा, salt plus water plus carbon dioxide gas निकलेगी। ठीक है, समझ में आ गई बात? हाँ जी भैया। चलिए, अब इसमें ऐसा भी हो सकता है कि मम्मी ने जो यहां पर मिक्सचर लिया था भाई बेकिंग सोडा और विनेगर का, तो एसिड की मात्रा कम हो गई, एसिड की मात्रा कम हो गई, यहां पे ध्यान से सुनना, एसिड की मात्रा कम हो गई। If amount of vinegar, if amount of vinegar और, और lemon juice is less than baking soda, तो अब क्या हो जाएगा, अब क्या होगा? मान लीजिए आपकी मम्मी जब यहां पर आपके लिए केक वगैरह बना रही हैं तो बेकिंग सोडा उनका पास बेकिंग पाउडर नहीं है। अब बेकिंग सोडा के अंदर उनको जितना एसिड डालना था वो एसिड नहीं डाल पाई, तो वहां पर फिर क्या होगा, वहां पर फिर क्या होगा? अब यहां पर तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन नहीं हो पाएगी, तो यहां पर इस केस में बेसिकली क्या होगा, इस केस में आपका ये जो बेकिंग सोडा है मेरे दोस्त, ये क्या है, आप गर्म कर रहे हैं उस बेसिस पे ये Na2CO3 plus H2O plus CO2 में टूट जाएगा। ये वाली जो रिएक्शन थी ना, ये वाली रिएक्शन दे देगा, ठीक है, ये वाली रिएक्शन दे देगा और इसकी वजह से आपके केक या डफ में एक मेटेलिक एंड बिटर टेस्ट आने लगेगा। मेटेलिक एंड बिटर टेस्ट आपके केक में अगर कभी मेटेलिक या बिटर टेस्ट आने लगे तो ये समझ जाना कि जो बेकिंग सोडा है उसके हिसाब से प्रोपोर्शनेट अमाउंट में एसिड मम्मी ने ऐड नहीं किया था, जिस वजह से बेकिंग सोडा टूट गया Na2CO3 plus H2 plus CO2 में, और इस वजह से मेटेलिक या फिर बिटर टेस्ट आता है। ठीक है, देखिए बेकिंग पाउडर के केस में कैलकुलेटेड फॉर्मेट में आपको अमाउंट में मिलता है, वो मिलता है मार्केट में बेकिंग पाउडर मिलता है, उसमें बेकिंग सोडा और mild edible acid such as tartaric acid एक स्पेसिफिक अमाउंट में है एंड कॉर्नस्टार्च होता है, ये स्पेसिफिक अमाउंट में है। इसमें आपने सिर्फ पानी डाला और ये आपको कार्बन डाइऑक्साइड गैस दे देगा। इसमें कुछ ऐसे भी आते हैं जिनमें अपन हीट करते हैं तो थोड़ी देर के बाद वो भी कार्बन डाइऑक्साइड गैस देते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपके घर में सिर्फ बेकिंग सोडा है तो आप विनेगर या लेमन जूस डालिए और इससे कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिल जाएगी। लेकिन मान लीजिए इसका अमाउंट अगर आपका कम हो गया, इसका अमाउंट अगर कैलकुलेटेड अमाउंट कम हो गया तो ये फिर Na2CO3 में टूट जाएगा और Na2CO3 की वजह से मेटेलिक या फिर बिटर टेस्ट आता है। दूसरा, ये सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर में यूज होता है, जो मैं भी बताऊंगा। It is used as an integrant बोल रहा हूं मैं, इंग्रेडिएंट ऑफ एंटा एसिड मेडिसिन, ठीक है, ठीक है, हाँ। अब देखिए सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर कैसे काम करता है, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। Preparing a soda acid fire extinguisher, the reaction of acids with metal hydrogen carbonates is used in fire extinguishers which produce carbon dioxide. मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस के प्रोड्यूस होने की वजह से आग को बुझाते हैं हम। कैसे? अब आपको क्या करना है, 20 ml sodium hydrogen carbonate एक वॉश बॉटल में लेना है। मान लीजिए मैं क्या करता हूं, 20 ml sodium hydrogen carbonate का सोल्यूशन आपको लेना है, ठीक है। ये बेसिकली आपने NaHCO3 का सोल्यूशन आपने ले लिया, ठीक है ना। Suspend an ignition tube containing dilute sulphuric acid in the wash bottle. अब मैं इसको बना के दिखा रहा हूं आपको, ठीक है। अब इसके अंदर बेसिकली मेरे पास क्या है, इसके अंदर है मेरे पास डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड बोला है उन्होंने, हाँ जी, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड ये मेरा इसके अंदर डला हुआ है और यहां पर मैंने एक कॉर्क को ऐसे फिट कर रखा है, ठीक है, हाँ जी भैया। Close the mouth of the wash bottle कर दिया। Tilt the wash bottle so that the acid from the ignition tube mixes with the sodium hydrogen carbonate. इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दीजिए। टिल्ट करने का मतलब क्या हुआ कि इसको थोड़ा सा हमने ऐसे कर दिया, ऐसे टिल्ट कर दिया, ऐसे थी ऐसे टिल्ट कर दिया ताकि दोनों मिक्स हो जाए। तो अब बेसिकली क्या होगा, अब बेसिकली क्या होगा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। और यहां पर एक आप ये भी ऐड कर दीजिए, एक ऐसे डिलीवरी ट्यूब ये भी ऐड कर दीजिए, ठीक है, हाँ जी। अब ये रहा, इसमें से एक डिलीवरी ट्यूब ऐसे निकल रही है, ठीक है। अब ये दोनों क्या है, जैसे ही हमने थोड़ा सा टिल्ट किया, जैसे ही हमने थोड़ा सा टिल्ट किया, इन दोनों की रिएक्शन होने लगेगी। देखिए आपके पास एक वॉश बॉटल है, इसके अंदर आपने एक इग्निशन ट्यूब के अंदर सल्फ्यूरिक एसिड डाला और यहां पर आपने सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट डाला और ये एक डिलीवरी ट्यूब है। आपने इसको टेढ़ा कर दिया, टेढ़ा कर दिया तो अब ये दोनों क्या करेंगे, आपस में रिएक्ट कर लेंगे, है ना। अब ये आपस में रिएक्ट करेंगे तो बेसिकली क्या होगा, आपको पता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और सल्फ्यूरिक एसिड रिएक्ट करेंगे तो क्या बनेगा। अब ध्यान से देखिए, ये पार्ट आपका कटायनिक पार्ट है, ये पार्ट आपका अनायनिक पार्ट है, ये पार्ट आपका कटायनिक पार्ट है, ये पार्ट आपका अनायनिक पार्ट है। कटायंस अनायंस का एक्सचेंज कराओ, सोडियम सल्फेट है ना प्लस H2CO3 बनेगा, जिसमें से H2CO3 टूटता किसमें है, H2O और CO2 में टूट जाएगा। यानी गैस फॉर्मिंग रिएक्शन है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का टाइप है। कौन सी रिएक्शन है? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है? डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। किसका टाइप है? गैस फॉर्मिंग का, गैस फॉर्मिंग रिएक्शन का टाइप है, है ना। अब यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो यहां से निकल रही है, कौन सी गैस? कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो निकल रही है वो बेसिकली क्या करेगी, ठीक है, you will notice discharge coming out of the nozzle. Does this direct this discharge on a burning candle, what happens? अब यहां पर एक बर्निंग कैंडल जैसे ही मैं ले गया तो मैं क्या देखूंगा, ये जो कैंडल है, कैंडल एक्सटिंग्विश हो जाएगी, कैंडल एक्सटिंग्विशेस। समझ में आया भाई? मैंने यहां पे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का सोल्यूशन लिया और इग्निशन ट्यूब में सल्फ्यूरिक एसिड लिया। मैं जैसे इसको थोड़ा सा टिल्ट करूंगा, ये और ये आपस में मिक्स होंगे, यहां से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलने लगेगी। कौन सी गैस? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलने लगेगी। अब क्या होगा, जैसे ही मैं एक बर्निंग कैंडल लेके आऊंगा, कैंडल एक्सटिंग्विशेस। पता है क्यों? क्योंकि carbon dioxide gas being heavier than oxygen, heavier than oxygen displaces it, उसको डिस्प्लेस कर देगी, ठीक है। और इस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं? This is known as smothering. क्या बोलते हैं इसको? बोलते हैं स्मॉदरिंग। क्या बोलते हैं? स्मॉदरिंग। अगर आपको आग बुझानी है, आग जलने के लिए क्या चाहिए? फ्यूल, ऑक्सीजन और हीट। तीनों में से अगर एक भी चीज गई, आग बुझ जाएगी। ऑक्सीजन को हमने हटा दिया, आग बुझ जाएगी, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस क्या करेगी? इसका ऑक्सीजन हटा देगी, ऑक्सीजन हटा देगी तो आग बुझ जाएगी, खत्म सी बात है, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ गया? हाँ जी भैया। चलो now let's discuss the washing soda के यूजेस।
It is used to remove the permanent hardness of water. क्या होती है हार्डनेस ऑफ वाटर? देखो, what is hardness of water, what is hardness of water? देखिए पानी के अंदर क्या होता है, ठीक है ना। सबसे पहला हार्डनेस ऑफ वाटर, पानी के अंदर कुछ डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स होते हैं, ठीक है। अब ये दो प्रकार के हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपके बाइकार्बोनेट्स हैं, bicarbonates of calcium and magnesium है, या basically chlorides and sulphates of calcium and magnesium है, तो इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे परमानेंट हार्डनेस, और इसको बोलेंगे क्या? इसको बोलेंगे टेम्पररी हार्डनेस। मेरे पॉइंट को बहुत ध्यान से सुनना, ये टेम्पररी परमानेंट क्या बोल रहा हूं मैं? हार्डनेस ऑफ वाटर का मतलब है कि पानी के अंदर कुछ डिसॉल्व्ड सॉलिड्स हैं या डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स हैं। अगर ये bicarbonates of calcium and magnesium है तो ये बेसिकली टेम्पररी हार्डनेस हुई। अगर ये chlorides and sulphates of calcium and magnesium है तो ये परमानेंट हार्डनेस हुई। टेम्पररी हार्डनेस तो बॉइलिंग से हट जाती है या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के एडिशन से हट जाती है, लेकिन ये परमानेंट हार्डनेस नहीं हटती, तो इसको हटाने के लिए वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल करना पड़ता है। अब हार्डनेस का डिसएडवांटेज क्या है, इससे होता क्या है, इसको क्यों हटाना जरूरी है? क्योंकि doesn't allow soap to form leather. एक तो ये इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। हार्डनेस ऑफ वाटर के बहुत सारे डिसएडवांटेजेस है। जैसे अगर इंडस्ट्री में पावर प्लांट में बॉयलर ट्यूब्स देखते हैं तो बॉयलर ट्यूब्स को ऐसे चोक कर देता है। या कभी आपने देखा हो कि अपने जो हीटिंग रॉड आप यूज करते हो तो हीटिंग रॉड में क्या होता है, रॉड के ऊपर बहुत सारे सॉलिड चिपक जाते हैं, वो एक्चुअली में आपके ये सॉलिड्स होते हैं जो चिपक जाते हैं। या आप कैटल में देखते हो कि नीचे चिपक जाते हैं, फ्यूरिंग हो जाती है कैटल की, वो सॉलिड चिपक जाते हैं। हार्डनेस ऑफ वाटर के कारण वो खराब हो रहे हैं, ये सॉलिड डिसॉल्व है ना, इसकी वजह से हो रहा है। तो इसका एक रीजन क्या है हार्डनेस का, जो अपन अपने कोर्स में पढ़ेंगे कि ये सोप को, साबुन को झाग बनाने नहीं देता है। अब अगर मुझे इसको हटाना है तो मुझे वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दूसरा, it is used to manufacture sodium compound such as borax, यानी sodium tetraborate decahydrate Na two B four O seven dot ten H two O, इसको बनाने के लिए हम इसका यूज करते हैं। उसके बाद it is used as a cleaning agent to remove the stubborn stains from clothes. अगर जिद्दी दाग लगे हुए हैं तो उनको हटाने के लिए वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल होता है। अच्छा सुनील भैया, फिर सॉफ्ट वाटर क्या होता है? सॉफ्ट वाटर जिसके अंदर कोई डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स नहीं होते, नो डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स, पर ये आप पी नहीं सकते।
ना ही इसके अंदर कोई सॉलिड्स डिसॉल्व होते हैं। एग्जाम्पल डिस्टिल वाटर, और डिस्टिल वाटर को पी नहीं सकते, सेहत के लिए हानिकारक है। इसीलिए आपके घर में टीडीएस चेक होता है आरओ का, टोटल डिसॉल्व्ड सॉलिड्स। तो हम जो पानी पीते हैं वो भी हार्ड होता है, लेकिन काफी ज्यादा हार्ड नहीं होता, ठीक है। हाँ जी भैया। Now last topic of today's class, plaster of Paris, जिसे बेसिकली कहते हैं पीओपी। केमिकल फॉर्मूला होता है C A S O four dot one and half dot half H two O, जिसको हम ऐसे भी कह सकते हैं C A S O four whole twice dot H two O. क्या मतलब है इस चीज का भाई? ये एक कैल्शियम सल्फेट का फॉर्मूला यूनिट है और ये कैल्शियम सल्फेट का फॉर्मूला यूनिट है और ये दूसरा कैल्शियम सल्फेट का फॉर्मूला यूनिट है, ठीक है। इन दोनों पर एक वाटर का मॉलिक्यूल है, यानी इसको थोड़ा सा और अगर मैं अच्छे से पास में बनाऊं तो ये एक फॉर्मूला यूनिट है और ये की दूसरा फॉर्मूला यूनिट है कैल्शियम सल्फेट का, और इन दोनों पर एक पानी का मॉलिक्यूल प्रेजेंट है, वन एच टू। ये इसका मतलब है। तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, यानी एक कैल्शियम सल्फेट के पास आधा पानी का मॉलिक्यूल है, इस कैल्शियम सल्फेट के पास आधा पानी का मॉलिक्यूल है, या फिर ऐसे कह सकते हैं दो कैल्शियम सल्फेट पे एक पानी का मॉलिक्यूल है। This is the simple meaning. Chemical name क्या है? आधा पानी का मॉलिक्यूल है तो कैल्शियम, फिर आएगा सल्फेट, फिर आएगा हमारे पास हेमी, और फिर आएगा हमारे पास hydrate. Calcium sulphate hemihydrate manufactured by या प्रिपेयर्ड बाय। तो जब आप जिप्सम यानी C A S O four twice of H two O यानी calcium sulphate dihydrate, calcium sulphate dihydrate को एक भट्टी के अंदर 100 डिग्री सेल्सियस पे या 373 केल्विन पे हीट करोगे तो ये 75% ऑफ वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन को लूज करके पीओपी का निर्माण करेगा। कहने का मतलब ये C A S O four dot twice of H two O को अगर आप 100 डिग्री सेल्सियस पे या 373 केल्विन पे हीट करोगे तो ये C A S O four dot half H two O plus one and half H two O, या इसको बोलते हैं three upon two H two O को रिलीज कर देगा अपने अंदर से। तो एक्चुअली में देखा जाए तो 25% वाटर के मॉलिक्यूल्स इसने होल्ड किए और 75% वाटर के मॉलिक्यूल्स यानी थ्री बाय फोर वाटर के मॉलिक्यूल्स लूज कर दिए, 25% रिटेन कर लिए। इसे पीओपी कहते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं, ठीक है। किससे बनता है? ये बनता है जिप्सम से।
ये क्या है? ये है पीओपी। मान लो तुमने कहा कि नहीं मैं तो टेम्परेचर को ज्यादा करूंगा, मेरा तो मन कर रहा है कि जो C S O four dot twice of H two O है इसको मैं कितने टेम्परेचर पे हीट करूंगा, इसको मैं 373 केल्विन से या 100 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा टेम्परेचर पे हीट करूंगा तो ये पूरे पानी को उड़ा देगा अपने अंदर से। ठीक है, और इस प्लास्टर को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं डेड बर्न्ट प्लास्टर। क्या कहते हैं? डेड बर्न्ट प्लास्टर कहते हैं, या दूसरी भाषा में एनहाइड्रस कैल्शियम सल्फेट। एनहाइड्रस मतलब अब इसमें पानी नहीं है, एनहाइड्रस कैल्शियम सल्फेट। भाई यहां पर पहले पानी था, ये पानी उड़ा दिया तो इस सॉल्ट को बोल सकते हो एनहाइड्रस कैल्शियम सल्फेट। अब ये सेट कैसे होता है, इसको यूज कैसे करते हैं? प्लास्टर ऑफ पेरिस को आप पानी के साथ मिक्स कीजिए और थोड़ी देर के लिए अगर आप छोड़ देंगे तो ये रिहाइड्रेट होकर एक हार्ड मास बनाता है, that is gypsum. ठीक है, तो अगर आपने देखा हो कभी, अगर आपकी हड्डी वड्डी भगवान न करे कभी टूटी हो, पर अगर आपने किसी को देखा हो तो क्या करते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस को पानी में, आ, पानी में मिक्स करके फिर उस पट्टी को धीरे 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 चढ़ाते जाते हैं। थोड़ी देर के बाद वो काफी ज्यादा हार्ड हो जाता है, क्योंकि ये जो है वापस रिहाइड्रेट होके इस हार्ड मास जिप्सम का निर्माण करता है। ठीक है, मजे की बात यह, मान लो कि आपको कोई मोल्ड था, कोई ढांचा था जिसके अंदर आपने जिसके अंदर आपने पीओपी को भरा कि भाई मुझे तो ऐसा तू शेप चाहिए। भाई होता है ना पीओपी के काफी डेकोरेटिव आइटम आते हैं तो उनपे शेप्स होती है, कैसे बनती है वो शेप? एक्चुअली उसकी एक कैविटी बनी होती है, उसमें आप पीओपी को फिल कर देते हो, फिर वो हार्ड हो जाता है, जिप्सम बन जाता है। तो ये जब एक्चुअली सूखता है ना तो ये उसकी एकदम शार्प इंप्रिंट ले लेता है, इसका वॉल्यूम बढ़ता है। जैसे ही ये सूखता है तो इसका वॉल्यूम बढ़ता है, तो ये उस कैविटी एकदम बिल्कुल एकदम शार्प शेप ले लेता है। Volume increases, volume increases when POP rehydrates, ठीक है ना, गिव्स शार्प या takes sharp imprint of the mould, यानी जिस कैविटी का आप उसको शेप देना चाहते थे ना, शार्प इंप्रिंट ले लेता है उसका, उस मोल्ड का एकदम शार्प इंप्रिंट ले लेगा वो। आपने देखा वो काफी डेकोरेटिव आइटम बनते हैं पीओपी के, तो उनको बिल्कुल एकदम शार्प इंप्रिंट ले लेता है ये, कैसा, बिल्कुल एकदम शार्प इंप्रिंट ले लेता है। ठीक है, अब इसके यूजेस क्या है? It is used for setting the fractured bones. अगर आपकी हड्डियां वड्डियां टूट गई हैं तो उसको सही पोजीशन पे लगाने के काम में आता है। ये टॉयज बनाने के काम में आता है, डेकोरेटिव आइटम्स और स्टैच्यूज बनाने के काम में आता है। साथ ही साथ surface of the walls and the ceilings को स्मूथ करने के लिए, दीवारें बनाने के लिए, डेकोरेटिव आइटम्स बनाने के लिए, सीलिंग्स बनाने के लिए काम में आता है पीओपी। ठीक है, तो भाई अब अगर तुमको बहुत बढ़िया लगा तो मेरे दोस्त आए भैया लिख देना और अपना प्यार दिखा देना कि सुनील भैया समझ में आ गया, इजी लग रहा है, मजा आ रहा है, बढ़िया से रिवीजन हो गया। तो बस फिर क्या बोलना है भैया, बस अब इसी तर्ज पे होता है हमारा second chapter acid bases and salts, यहीं पे खत्म। तो मिलते हैं अब अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, stay healthy, stay awesome and always say जय जय फिजिक्स वाला, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।